स्टूडेंट्स क्या हाल है? Good morning all of you. आ जाइए, पढ़ना चालू करते हैं। थकिए मत, टाइम बचा है अभी। और अभी हम लोगों ने काफी सारे चैप्टर रिवाइज कर लिए, करीब 40 चैप्टर रिवाइज करना बाकी है। तो आज Ankur sir दो चैप्टर रिवाइज करेंगे, उसके बाद हम लोग केमिस्ट्री रिवाइज करेंगे, उसके बाद आज बॉटनी का नहीं होगा, आ, उसके बाद एक्चुअली जुआलॉजी करेंगे, बॉटनी नहीं करेंगे, और फिर शाम को विवेक सर के साथ रिवाइज करेंगे। तो आ जाइए, अनस, आग्रह, सैफ, मयूरी, प्रतिभ, दीक्षित, आ जाने दो सबको, फिर स्टार्ट करते हैं दो मिनट के अंदर।
गुड मॉर्निंग बच्चों, क्या हाल चाल है? हम्म।
कीर्ति, प्रथम, सायन, अतुल, गुड मॉर्निंग। क्या चल रहा है? सो पा रहे हो आराम से या रातों की नींदें उड़ गई है?
क्या दिक्कत है सर सोने में? क्या दिक्कत है? दिन भर पढ़ रहे हैं, लाइव सेशन अटेंड करते होंगे हमारे, थक जाते होंगे, सो जाते होंगे।
सीरियसली मुझे तो रात को, मुझे भी रात को बैठते ही नींद आ जाती है। हम्म, ठीक है,
मैं तो बारह बजे सोता हूँ, छह बजे का अलार्म ऐसा लगता है कि छह मिनट में बज गया, छह घंटे की जगह।
करेक्ट। नहीं सर, नींद अच्छे से आ रही है, वेरी गुड। नहीं सोते सर, थक के सो जाते हैं, वेरी गुड।
हम्म,
चलिए स्टार्ट करें सर, चलिए।
बिल्कुल करते हैं सर। वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों। Magnetism matter and moving charges and magnetism का सेशन है आज, ठीक है। और Magnetism And Matter काफी इजी चैप्टर है, एक क्वेश्चन पक्का आता है, फ्री फंड के मार्क्स हैं। Moving charges and Magnetism से भी काफी क्वेश्चन सेलेक्टेड डाले हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं, मजा आएगा आज आपको। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये 2017 NEET का क्वेश्चन है। Angle of dip, true dip और एपरेंट डिप पे ये सवाल सबसे बढ़िया अवेलेबल था, ठीक है। चलिए अब देखिए, if theta one and theta two, if theta 1 and theta 2 be the apparent angles of dip observed in two vertical planes at right angles to each other, ठीक है, क्लियर है बच्चों? तो यहां पर क्या कहानी है कि आपसे पूछ रहे हैं फिर कॉट स्क्वायर थीटा या tan square theta, tan square theta 1, tan square theta 2 होगा, cot square theta, cot square theta 1 minus cot square theta 2 होगा, tan square theta, tan square theta 1 plus tan square theta 2 होगा, क्या होगा? तो देखिए क्या होगा इसमें, काफी बढ़िया क्वेश्चन है ट्रू डिप और एपरेंट डिप पे, ठीक है। इसमें लोगों को बहुत कष्ट होता है, आप लोगों ने सॉल्व कर रखा है तो ठीक है। तो देखिए मैं एक बार इसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी सिखाऊंगा आपको। ये मैग्नेटिक मेरिडियन है, ये है बालकों मैग्नेटिक मेरिडियन। मैग्नेटिक मेरिडियन में अगर हम कोई डिप नीडल को रखते हैं, मैग्नेटिक नीडल को रखते हैं वर्टिकल प्लेन में, ठीक है, तो ये जो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल बनता है इसे एंगल ऑफ डिप कहते हैं। ठीक है बालकों, सर ट्रांजिस्टर डाल दो वीडियो।
ठीक है।
ये मैग्नेटिक फील्ड का वर्टिकल कंपोनेंट और ये मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये नेट मैग्नेटिक फील्ड। ठीक है, यहाँ जो डेल्टा एंगल बनता है वो एंगल ऑफ डिप है, वो ट्रू डिप है। जो ये मैंने प्लेन बनाया है वो मैग्नेटिक मेरिडियन है, this is M M magnetic meridian. अब अगर हमने मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ किसी भी एंगल पे एक और प्लेन ले लिया तो क्या होने वाला है, देखिए सपोजिटली हमने मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ कुछ एंगल पे एक प्लेन ले लिया, फाई एंगल पे। ये प्लेन कोई भी प्लेन हो सकता है अदर देन मैग्नेटिक मेरिडियन। ठीक है, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड का एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का भी कंपोनेंट आ जाएगा। और जो नीले वाला प्लेन है ना बच्चों, वहाँ पर भी डिप नीडल अपने आप को किसी एंगल, अ, में अलाइन कर लेगी किसी डायरेक्शन में। बट यहाँ पर जो एंगल होता है डेल्टा डैश, वो एपरेंट डिप होता है, ट्रू डिप नहीं होता है। जानबूझ के कॉन्सेप्ट करा रहा हूँ बच्चों, ऐसे डायरेक्ट फॉर्मूले से जल्दी से करा सकता था सॉल्व, बट मुझे ये क्वेश्चन थोड़ा लगता है कि अच्छा है। ये अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का फिर से कंपोनेंट है बालकों। ठीक है, अब देखिए क्या होगा, एंगल ऑफ ट्रू डिप जो होता था, जो डेल्टा मैंने बनाया है वो होता है अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड का vertical component divided by horizontal component. और अगर हमने मैग्नेटिक मेरिडियन के अलावा किसी और प्लेन में डिप नीडल को रखा तो एंगल ऑफ डिप जो आता है वो ट्रू डिप नहीं होता बालकों, वो एपरेंट डिप होता है। Vertical component upon horizontal component of magnetic field का फिर से कंपोनेंट लेना है आपको। हाँ ठीक है, अब क्या करें, मैग्नेटिक फील्ड का vertical component divided by horizontal component, ये आपको पता है, ये apparent dip tan delta dash is true dip divided by cos phi. Important है बच्चों, ठीक है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया आंसर बताया आप लोगों ने। तो यहाँ से कॉस फाई आता है हमारा tan delta true dip delta apparent dip delta dash. तो ये हमारा एक फॉर्मूला है बच्चों, ठीक है, जल्दी से नोट करिए यहाँ तक। अगर जिसको नहीं आता है प्लीज नोट कर लीजिए, जिसको आता है बहुत बढ़िया। गुड मॉर्निंग वर्षा। चलिए राइट बच्चों, देखें आगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 2017 का, एपरेंट डिप पे। ट्रू डिप एपरेंट डिप का सवाल सुपर इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, देखें आप, डन बच्चों, राइट। <clears throat> अब ये हमारा एक फॉर्मूला आ चुका है एपरेंट डिप और ट्रू डिप के रिलेशन का। फाई जो है उस प्लेन का एंगल, वो प्लेन जो एंगल बना रहा है मैग्नेटिक मेरिडियन के साथ वो है, हाँ ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। तो अब यहाँ पर एक प्लेन जो है थीटा वन एंगल पे है, है ना, Theta one and theta two apparent dip है, सॉरी, एक प्लेन फाई एंगल पे है, मान लेते हैं ये tan डेल्टा की जगह tan डेल्टा वन की जगह tan थीटा वन हो गया, divided by, I am sorry बच्चों, इसको tan delta upon tan delta one ही ले लेते हैं ना, एपरेंट डिप। अब दूसरा प्लेन जो है वो 90 माइनस फाइव एंगल बना रहा है सपोजिटली, तो ये कॉस फाई और साइन फाई की स्क्वायरिंग एडिंग कर दीजिए, तो cos square phi cos 90 minus theta sine theta cos square phi plus sine square phi one होने वाला है बच्चों, ये आ जाएगा यहां पर आपका। भैया Magnetism And Matter अगर छोड़ के जा रहे थे तो कर लीजिए, Magnetism And Matter के सवाल आसान होते हैं, ठीक है, यहाँ जरा टिके रहिए। Magnetism Matter और Moving Charges And Magnetism के सेलेक्टेड सवाल लाया हूं NEET के, जो आ, मुझे लगता है आपके सारे चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स कवर कर देंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा सा तगड़ा क्वेश्चन था तो मैंने डिटेल में करा दिया, ठीक है बच्चों। तो यहां से अगर आप रेसिप्रोकल लेते हैं, tan स्क्वायर डेल्टा को इधर ले जाके रेसिप्रोकल लेते हैं तो आपका ये आंसर आता है। एपरेंट डिप, एपरेंट डिप पे सबसे बढ़िया सवाल यही है मार्केट में, सबसे बढ़िया सवाल ट्रू डिप एपरेंट डिप का बालकों यही होता है, ठीक है। नोट कर लीजिए बालकों, जरा जल्दी से जल्दी से नोट कर लीजिए बालकों। हो गया बच्चों, डन। चलिए अगला सवाल, इजी सवाल है Magnetism Matter के, आप देख रहे हैं 2016 में क्या आया है question. The magnetic susceptibility is negative for diamagnetic material. Magnetic susceptibility diamagnetic material के नेगेटिव होती है, एक बार चेक कर लीजिए। फेरो पैरा डाया ससेप्टिबिलिटी वन से बहुत ज्यादा, कितनी ज्यादा, 500, 600, 700 तक, है ना। और पैरामैग्नेटिक के लिए ससेप्टिबिलिटी जीरो से वन के बीच में, स्मॉल पॉजिटिव वैल्यू। डायामैग्नेटिक के लिए नेगेटिव, नेगेटिव माइनस वन को बोलते हैं परफेक्ट डायामैग्नेटिज्म, परफेक्ट डायामैग्नेटिज्म, ठीक है बच्चों। अगर रिलेटिव मैग्नेटिक परमेबिलिटी देखी जाए तो म्यू आर बहुत ज्यादा वन से, यहां पर म्यू आर वन से बड़ा, बट वन से थोड़ा सा ही बड़ा, है ना। Small e is a small positive value, small positive value, ठीक है। Small positive value means small positive value का मतलब डेसिमल में, है ना। और यहां पर म्यू आर की वैल्यू बालकों जीरो से वन के बीच में होती है। ये परफेक्ट डायामैग्नेटिज्म का केस है। आप समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, ठीक है। बिल्कुल कर दूंगा एक्सप्लेन शाम्भवी, हिस्टेरिसिस का ग्राफ एक्सप्लेन कर दूंगा। Magnetism And Matter के क्वेश्चंस खत्म होने के बाद हिस्टेरिसिस का ग्राफ एक्सप्लेन करेंगे बच्चों। डन बच्चों, ससेप्टिबिलिटी का क्या मतलब होता है? जैसे बच्चों अगर हमने कोई लोहे की स्लैब ली, आयरन स्लैब ली, है ना, और हमने इसके ऊपर तार लपेट दिया और तार लपेट के हमने इसमें करंट पास कराया, ठीक है, तो इस लोहे की स्लैब के अंदर जितने मैग्नेटिक डाइपोल्स हैं, स्मॉल एटॉमिक डाइपोल्स, वो अपने आप को मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग अलाइन करने लगते हैं, है ना। तो इस लोहे की स्लैब में एक मैग्नेटाइजेशन क्रिएट हो जाता है, ये लोहे की स्लैब बालकों एक मैग्नेट बन जाती है, ठीक है। The intensity of magnetization होता है magnetic dipole moment per unit volume, मतलब वो लोहे की स्लैब आज कितना तगड़ा मैग्नेट बन गई है। Intensity of magnetization is magnetic dipole moment created per unit volume, और उसे मैग्नेटाइज करने की कोशिश आप कितनी कर रहे हो वो इन दो बातों पे डिपेंडेंट है, आपने कितने टर्न्स पर यूनिट लेंथ लपेटे हैं और कितना करंट पास किया। और आई और एच के रेशियो को ना बालकों, आई और एच के रेशियो को मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी कहते हैं, है ना। तो आई और एच का रेशियो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी है। ससेप्टिबिलिटी बहुत ज्यादा है वन से, इसका मतलब है कम मैग्नेटाइजिंग फोर्स लगाने पे ज्यादा इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन आ जाएगा, मतलब वो चीज बहुत ही ज्यादा आसानी से मैग्नेटाइज की जा सकती है। ठीक है बालकों, क्या बोलते हैं, this is magnetic susceptibility. Magnetic susceptibility क्या होती है? मैं आपको पढ़ाने के लिए Rapid Fire Session में कितनी मेहनत कर रहा हूं वो है एच, वो है एच, ठीक है। मैग्नेटाइजिंग फोर्स जो मैं लगा रहा हूं आपको मैग्नेटाइज करने के लिए, अपनी तरफ, आ, आपके ध्यान को आकर्षित करने के लिए मैं जो, अ, एफर्ट लगा रहा हूं वो मैग्नेटाइजिंग फोर्स है। और आप मेरी तरफ कितना, मेरी तरफ नहीं, मैं तो बुढ़ा हो गया, आ, मेरे सब्जेक्ट की तरफ, मेरे टॉपिक की तरफ कितना आकर्षित हो रहे हैं, कितना अट्रैक्ट हो रहे हैं, या आप कितना मैग्नेटाइज हो रहे हैं, ठीक है, समझ रहे हैं बच्चों मैं क्या बोल रहा हूं? तो वो है मैग्नेटिक इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, कि आप कितना मैग्नेटाइज हो गए हैं। Magnetic dipole moment created per unit volume, susceptibility is I by H. Clear है बच्चों? अगर ससेप्टिबिलिटी वन से छोटी है तो इसका मतलब यह है कि आप उस हद तक मैग्नेटाइज नहीं हो पा रहे हैं जितना मैं मैग्नेटाइजिंग फोर्स लगा रहा हूं। और I hope आप सब में, I hope आप सब में, आ, जो ससेप्टिबिलिटी की वैल्यू है वन से बहुत ज्यादा है। मेरे कम एफर्ट पे बालकों, मेरे कम एफर्ट पे आप ज्यादा मैग्नेटाइज हो रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। नहीं तो इस एग्जाम टाइम में सुबह आठ बजे उठ करके लाइव सेशन अटेंड करना, आ, बड़ी बात है। चलिए पहुंचे बच्चों आगे, राइट। चलिए सर हिंदी इंग्लिश खत्म हो चुका है?
नहीं कर सकते हो आप।
नहीं, मैं क्यों करूंगा, मैं तो हिंदी में पढ़ा लूंगा।
हिंदी इंग्लिश कर।
चलिए <laughs> unwillingly let's do the next question in English. Okay, right. Following figures show the arrangement of bar magnets in different configurations. Each magnet has magnetic dipole. Which configuration has net magnetic dipole moment, uh, maximum? So we have two magnets. Both the magnets have some magnetic dipole moment, which is a vector quantity. So you have to add these magnetic dipole moments considering them as vectors. And for the addition of vectors, you have a parallelogram law of vectors. So net magnetic dipole moment is, this is net magnetic dipole moment anyways. It is under root of a square plus b square plus 2 times AB, dear students, cos theta. So both the magnets have say same magnetic dipole moments. It is only the cos theta which will decide the resultant. Let's see in which case the cos theta is maximum. Theta being 90 degree. Okay. South to north is the magnetic dipole moment. See, south to north is the magnetic dipole moment. Theta being 180 degree. Okay. Theta is given to be anyways 60 degrees and theta is here given to be 30 degrees. And you know that cos 30 is maximum in all, out of all the choices. Cos 30 is maximum, which is root 3 by 2. Cos 180 is minimum. So this configuration will have the maximum dipole moment. I hope I made my point clear. Next, let's move on to the next question. अगला सवाल बालको हिंदी में, जल्दी देखिए। अब हिंदी में अगला सवाल करते हैं बालकों। A bar magnet of length L, magnetic dipole moment capital M, is bent in the form of an arc as shown in figure. नया मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या होगा भैया? बेंड करने से पोल स्ट्रेंथ ना बदलती, क्या बदलता है? बेंड करने से वो डिस्टेंस बिटवीन दी पोल्स बदल जाएगा, बस वही चेक कर लीजिए क्या है, है ना बालकों? देखिए पहले मैग्नेट सीधा था, south north, length L, magnetic dipole moment M into L रहेगा। दोनों पोल्स के बीच की दूरी को एल माना है तो dipole moment small m into L रहेगा, ठीक है। जो भी पोल्स के बीच की दूरी होती है वही ली जाती है, ठीक है बच्चों। चलिए अब क्या किया आपने, अब इसे बेंड कर दिया आपने, ठीक है। बेंड करने से पोल्स के बीच की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो बदल गया। अब इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो गया बालकों, ठीक है।
अब क्या है, टेंथ क्लास की बेसिक मैथ्स लगवा रहे हैं, कह रहे हैं सेंटर पे एंगल साठ डिग्री है, अब दोनों साइड्स बराबर हैं, रेडियस और रेडियस। अब अगर बालको दोनों साइड्स बराबर है ना, रेडियस और रेडियस, तो angles opposite to angle equal sides are equal, ये भी साठ डिग्री साठ डिग्री हो जाएँगे। बन रहा है इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये भी रेडियस आर रहेगी। दोनों पोल्स के बीच की दूरी हमें समझ आ चुकी है। आ, नए वाले में magnetic dipole moment small m into R है। बस अब लेंथ और रेडियस का रिलेशन निकालना है। पहले लेंथ क्या थी, ये आर की लेंथ क्या थी, आर की लेंथ थी आ, सर्कल का वन बाय सिक्स हिस्सा है ये, तो फॉर्मूला होता है theta by three sixty into circumference of circle, है ना, थीटा साठ degree upon three sixty degree into two pi R. ये आ जाता है two pi R by six, यहाँ से लेंथ आ जाता है बालको पाई आर बाय थ्री, यहाँ से आर आ जाता है बालको three L by pi, R की वैल्यू पुट करेंगे small m into three L by pi. आगे आप समझदार हैं, एम इंटू एल को दुनिया कैपिटल एम लिखती है, three times capital M by pi, option one going to be the correct answer. आप लोगों ने मेरे से पहले आंसर निकाल दिया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज्यादा बढ़िया। देखो भैया मैं आपको बता चुका हूं, मॉडर्न Physics जिसका पहला सेशन था, अटेंड नहीं किया तो फिर से देख लेना। दूसरा, wave optics, magnetism matter, electromagnetic waves, even alternating current, ये फ्री के नंबर हैं। ग्रेविटेशन, मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड्स, ठीक है बालकों, ये फ्री के नंबर हैं। ओके, आगे बढ़े बालको, डन डन बालकों। चलिए, ना चाहते हुए भी बच्चों, next question in English. So anyways, a compass needle which is allowed to move in a horizontal plane is taken to a geomagnetic pole. It is either taken to the, uh, North Pole or South Pole. Okay. So understand one important thing. Doesn't matter, Sen. This is a competitive exam. Okay. See, there are two things. One is magnetic compass needle and the other is dip circle. Magnetic compass needle is free to rotate in horizontal plane. See, dip needle and compass needle both are magnetic needles. Okay. Compass needle, whenever they say compass needle, compass needle is free to rotate in horizontal plane and dip needle rotates in vertical plane. Dip circle measures angle of dip. Compass needle, uh, may be used to find declination, right? Up. Now let's see, you have a compass needle here. This is basically a compass needle. Compass needle. Now understand one important thing.
Whenever I place a compass needle, I'll do that, I'll explain induced electric field, don't worry. See, whenever a compass needle is free to rotate in a horizontal plane, compass needle aligns itself parallel to the horizontal component of Earth's magnetic field. Parallel to the horizontal component of Earth's magnetic field, right? Now, at the poles, there is no horizontal component of Earth's magnetic field. Actually, at the poles, magnetic field is directed vertically. It is vertically inside or vertically outside, perpendicular to the surface. So there is no horizontal component of Earth's magnetic field at the poles, right? So when there is no horizontal component of Earth's magnetic field, then magnetic compass needle can align itself in any direction, right? Because it actually aligns itself along the direction of horizontal component of Earth's magnetic field. It will stay in any position, will stay in any position because its position is affected by a horizontal component of Earth's magnetic field. And there is no horizontal component of Earth's magnetic field. If they would have asked, how would the dip needle align itself at a geomagnetic pole? So dip needle will align itself vertically. Dip needle will align itself vertically at the poles. Dip needle, right? If you have a dip needle here, dip needle will align itself vertically at the poles. Right, dear students? Second compass, compass needle is placed in horizontal plane and it aligns itself along the horizontal component of Earth's magnetic field only. And vertical needle, which is a dip needle, aligns itself along the direction of net magnetic field. If you have a compass needle here, see, uh, we have got the answer now, right? Now, consider Earth. You know that there is a giant hypothetical magnet inside the Earth, which is placed in this way, <clears throat> right? There is a giant hypothetical magnet whose magnetic south pole is towards geographic north, magnetic north pole is towards geographic south. Now the field lines come out in this way.
Now we are outside, uh, we are on the surface of earth, right? Yes, and the magnetic compass needle, compass needle is restricted to move in the horizontal plane only, right? Right, dip needle is along the direction of net magnetic field. Suppose we are in the northern hemisphere. Suppose we are in Delhi and Delhi is in northern hemisphere, right? Tropic of Cancer passes through Gujarat, okay? And many states of India, obviously. So, uh, we are in northern hemisphere. We are around, we are at around say 25, 27 degree north, right? Now, see, what is going to happen here is, in if you are in northern hemisphere, you take a dip circle here. This is a dip circle. You know that, you know that at this point, at, at magnetic north, at magnetic north, the magnetic field lines will emerge like a fountain, right? They'll keep on moving like this in the in this hemisphere. At the equator, the magnetic field lines will be parallel to the surface. Magnetic field lines will be parallel to the surface. In the northern hemisphere, they will tilt downwards. At this point, they will vertically go inside, right? So if you are at northern hemisphere, the field lines will be, Earth's net magnetic field will be like this, right, dear students? And if you place a dip needle, if you place a dip needle in magnetic meridian, then this dip needle is going to align itself along the direction of net magnetic field. And this is just a convention that the angle of dip in the northern hemisphere is taken to be positive. However, it is below horizontal, but we take the angle of dip in the northern hemisphere as positive. It was once asked in NEET exam, right? Pratibh, if, if the compass needle as well as dip needle both are placed at equator, then they will, uh, the compass needle will point, compass needle will point, because Earth's magnetic field has only the horizontal component at equator. So compass needle will align itself, uh, along the, you know, uh, the horizontal component of Earth's magnetic field, which is horizontal only, and also the dip needle will align itself. Also the dip needle will align itself, uh, parallel to the surface, right? Because angle of dip is zero at equator. Right, dear student, do you know what is the relation between, do you know what is the relation between angle of dip and latitude angle? Suppose, Suppose at equator you know that equator is a 0 degree latitude, lambda I am taking the latitude angle. At poles lambda is 90 degree. Somewhere at earth, at some place, at some place, say in Delhi or in Kashmir, lambda is say 30 degree. At third, we are at 30 degree latitude, right? Then what will be the angle of dip? So the relation between angle of dip and latitude angle, lambda here is latitude angle according to geography, which is equator is 0 degree north, sorry, equator is 0 degree, Tropic of Cancer is 23.5 degree north, Tropic of Capricorn 23 degree half, 23 and a half degree south, Arctic 66 and a half degree north, Antarctic 66 and a half degree south, right? The relation between angle of dip and latitude angle is tan delta is 2 tan lambda, right? Now understand one important thing, that at equator, at equator lambda is 0 degree, so tan delta is 2 into 0, delta comes out to be 0 degree. At equator, the latitude angle and angle of dip both are equal, but, but, but at poles also both are equal. Tan 90 is infinite, so delta comes out to be 90 degree. So at equator and poles, the latitude angle and angle of dip have the same value. But if you are at some other place other than equator and poles, what happens? See, this is what happens. Tan delta is 2 times tan 30 degree. Okay, we know that tan 30 degree is 1 by root 3. So at that place, delta is tan inverse 2 by root 3, right dear students? So at that place, angle of dip is little greater than latitude angle, right? At equator and poles, dear students, at equator and poles, angle of dip is equal to latitude angle. At some other place other than equator and poles, angle of dip is little greater than latitude angle. Important thing to understand. Let's move on to the next question. I hope this is clear to everyone now. Clear everyone? Just tell me, clear to everyone? Okay? Right? Everyone? San, Prateep, Ayushi, Tiyasa, Rocky Singh, right. अगला सवाल बालको हिंदी में रहेगा। ओहो हो, हो गया सवाल। अगला सवाल 2019 NEET एग्जाम, हो गया सवाल। फैक्ट बेस्ड सवाल था, गलत होने के भी बहुत चांसेस थे बालकों। कह रहे हैं एक पॉइंट है जहाँ एंगल ऑफ डिप 25 डिग्री है, एक जगह पर माइनस पच्चीस डिग्री है। 25 डिग्री तो अपने यहीं होगा, दिल्ली विल्ली के आसपास ही है ना। चलिए, तो एंगल ऑफ डिप को कन्वेंशन के तौर पे नदर्न हेमिस्फीयर में पॉजिटिव और सदर्न हेमिस्फीयर में नेगेटिव लिया जाता है बालको, अभी बताया मैंने आपको। एंगल ऑफ डिप को कन्वेंशन के तौर पे नदर्न हेमिस्फीयर में पॉजिटिव और सदर्न हेमिस्फीयर में नेगेटिव लेते हैं। अगला सवाल ये रहा, very easy question dear students.
BE is the net magnetic field of Earth. Vertical component of Earth's magnetic field is BE sin delta, and the horizontal component of Earth's magnetic field is BE definitely cos delta, right? BE is the net magnetic field. Now, vertical component is BE sin delta, horizontal component is BE cos delta. Easiest of all. Let's move on to the next question. Now, tell me this question, dear students. A bar magnet is oscillating in Earth's magnetic field with a time period capital T. What happens to this period and motion of this mass, uh, motion, if the mass is quadrupled, right? So see what is going to happen here. When a magnet is performing simple harmonic motion for small angular displacements in a magnetic field, supposedly uniform magnetic field, when a magnet is performing SHM in uniform magnetic field, then time period of the magnet is given by 2 pi under root capital I divided by capital M into B. Perfect, dear students? Right. Capital M is the magnetic dipole moment, not mass. It is magnetic dipole moment. Capital B is the magnetic field in which the magnet is performing simple harmonic motion. What is I, dear students? I is the moment of inertia of the magnet. Capital I is MOI, moment of inertia. Right, dear students? So, when the mass is quadrupled, keeping the length of the magnet same, if we consider a thin magnet like a thin rod, the moment of inertia is mass into L square by 12. I have written mass as W, so since we don't get confused with the pole strength and the mass, right? Moment of inertia is mass into length square by 12, right? When the mass is quadrupled, made 4 times, moment of inertia becomes 4 times, and you already know this, the time period is directly proportional to square root of moment of inertia. When the value of mass is made 4 times, moment of inertia becomes 4 times, time period becomes 2 times, definitely the motion remains SHM. Right, dear students? Anyways, clear to everyone? Clear to everyone? Okay? Clear to everyone, dear students? Let's move on to the next question. अगला सवाल हिंदी में बालकों। ओहो हो, बड़ा आसान सवाल। क्यूरीज लॉ इन Magnetism क्या कहता है कि मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी सब्सटेंस की टेम्परेचर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहती है, टेम्परेचर इन केल्विन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक है, बहुत ही बहुत ही सिंपल सवाल, क्यूरीज लॉ इन Magnetism. ठीक है, चलो Moving charges and magnetism करते हैं, इसके क्वेश्चन थोड़े ज्यादा रखे हैं मैंने। Magnetism लास्ट क्वेश्चन कौन सा बेटा, ये वाला क्यूरीज लॉ इन Magnetism. अच्छा ग्राफ बताऊं इसका, लीजिए। Susceptibility versus temperature in kelvin का ग्राफ ये रहा फॉर पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस, है ना। चलिए, and if you have a ferromagnetic substance then we use another law which is a Curie-Weiss law. You have a graph like this. Susceptibility is, uh, proportional to T minus Tc. Now, this is for a ferromagnetic substance, and for a diamagnetic substance, susceptibility is constant, right? Does not vary with temperature. Okay, let's discuss the, uh, hysteresis. Okay, right? Right, dear students? Definitely, Sayan बिल्कुल सही। अच्छा, वहां पिछले क्वेश्चन में बच्चों हो गया डन, राइट। अब देखिए क्या है यहां पर, मैंने आपको बताया था ना कि टाइम पीरियड जो है ना बालकों, वो square root of moment of inertia के प्रोपोर्शनल था। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया था मास इंटू लेंथ का स्क्वायर बाय बारह। मास को चार गुना करने पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया चार गुना हो जाता है। फोर का रूट अगर आप बाहर लेंगे तो टू आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है बच्चों? बेटा वो कैपिटल एम मास नहीं था, capital M magnetic dipole moment था। बच्चों two pi under root capital I by M B में ये जो कैपिटल एम था वो डायपोल मोमेंट है, मास नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बच्चा कह रहा है हिस्टेरेसिस बता दो सर, तो क्विकली मैं आपको पांच मिनट दो मिनट में हिस्टेरेसिस का ग्राफ समझा देता हूं। ठीक है, क्विकली देख लीजिए आप हिस्टेरेसिस के बारे में, क्विकली ग्राफ देख लीजिए। हिस्टेरेसिस क्या होता है बच्चों कि कभी-कभी, कभी-कभी, आ, जिस हिसाब से मैग्नेटाइजिंग फोर्स बढ़ाया जाता है, लोहे की स्लैब ली, उस पर तार लपेटा, करंट पास किया, अंदर जो मैग्नेटिक डायपोल्स है, एटॉमिक डायपोल्स, वो अपने आप को मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग अलाइन करने लगेंगे। बट कभी-कभी करंट बढ़ाने से, कभी-कभी करंट बढ़ाने से होता क्या है कि मैग्नेटाइजिंग फोर्स उतना नहीं बढ़ पाता, सॉरी इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन उतना नहीं बढ़ता। मैं आपको समझा देता हूं, रुकिए। लोहे की स्लैब है, इस पे तार लपेट के करंट पास किया। अब अगर आप करंट बढ़ाएँगे तो लोहे की स्लैब ज्यादा मैग्नेटाइज हो जाएगी। बट होता क्या है कि एक टाइम के बाद, एक टाइम के बाद जब ऑलमोस्ट सैचुरेशन आ चुका है, ज्यादातर एटॉमिक डाइपोल्स अपने आप को मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग अलाइन कर चुके हैं, तब इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन उतनी नहीं बढ़ती, मतलब ये लोहे की स्लैब उतनी तेजी से मैग्नेटाइज नहीं होती जितनी तेजी से आप मैग्नेटाइजिंग फोर्स को बढ़ा रहे होते हैं, करंट को बढ़ा रहे होते हैं। तो इस फिनोमिना को आप हिस्टेरेसिस कहते हैं। इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन क्या होता है, वो लोहे की स्लैब कितना मैग्नेटाइज हो गई, और मैग्नेटाइजिंग फोर्स क्या होता है, आप उसे मैग्नेटाइज करने के लिए कितना प्रयत्न कर रहे हैं, number of turns per unit length into current, है ना। तो होता क्या है कि शुरू में आपके प्रयत्न से लोहे की स्लैब मैग्नेटाइज हो रही होती है बालकों, ये हो रहा होता है। शुरू में जैसे जैसे करंट बढ़ा रहे होते हैं, एच एन आई के बराबर है, लोहे की स्लैब के अंदर मैग्नेटिक डायपोल्स अपने आप को मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग अलाइन कर रहे होते हैं। तो ये कहानी ऐसे चल रही होती है। एक टाइम के बाद यहां पर ऑलमोस्ट सैचुरेशन आ जाता है कि अब अगर आप करंट बढ़ा रहे हैं तो लोहे की स्लैब और ज्यादा मैग्नेटाइज नहीं हो पा रही है बालकों, ठीक है, ठीक है। अब हुआ क्या, अब आप कहते हैं कि चलो अचानक से करंट बंद कर देते हैं, अचानक से करंट बंद कर देते हैं, आपने करंट एकदम से ऑफ कर दिया, तो क्या लग रहा है आपको, फिर से आपको वही लोहे की स्लैब मिल जाएगी जहां से आपने शुरुआत करी थी? तो ऐसा नहीं है। होता क्या है, ये ग्राफ वापस नहीं आता, ये ग्राफ ऐसे वापस आता है। इसमें ओबी को बोला जाता है रेजिडुअल Magnetism, बचा हुआ Magnetism, रेमानेंस या रिटेंटिविटी, जो रिटेन करी हुई है अभी लोहे की स्लैब ने करंट जीरो होने के बाद भी, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। ठीक है बच्चों, अब आप चाहते हो कि नहीं मुझे तो मेरी लोहे की स्लैब ही वापस चाहिए, आपने उसे कैसे पूछ के मैग्नेटाइज कर दिया, मुझे नहीं चाहिए उसका मैग्नेटाइजेशन, मुझे तो वापस दो। तो फिर मैंने कहा ठीक है मैं देता हूं वापस, मैं अपोजिट डायरेक्शन में करंट पास करूंगा, अपोजिट डायरेक्शन में करंट पास करूंगा, जिससे कि बची हुई, जिससे कि बची हुई मैग्नेटिक फील्ड को भी जीरो किया जा सके, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन को। तो यहां पर जो आपको ये अपोजिट डायरेक्शन में इंटेंसिटी सॉरी मैग्नेटाइजिंग फोर्स लगाना पड़ेगा, ये कोएर्सिव फोर्स या कोएर्सिविटी कहलाती है। अब अगर आप और करंट बढ़ा दें अपोजिट डायरेक्शन में ही, तो अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटाइज हो जाएगी। मतलब नॉर्थ साउथ अभी ऐसे था, अभी ऐसे हो जाएगा बालको, है ना। फिर से वही तमाशा, करंट ऑफ करने पे ग्राफ रिट्रेस नहीं होगा। फिर ये आप अगर बनाएं तो पूरी साइकिल ऐसे कंप्लीट हो जाएगी। दुनिया इसको हिस्टेरेसिस का ग्राफ बोलती है, और ये ओबी रिटेंटिविटी होता है, ओसी बाल को कोएर्सिविटी होता है। और अगर जितना चौड़ा लूप बनेगा, जो लूप का एरिया है, area gives Energy loss per unit volume, energy loss per unit volume during magnetization and demagnetization की साइकिल, ठीक है, during cycle of magnetization and demagnetization, है ना बच्चों, क्या बोलते हैं? तो ये हिस्टेरिसिस का लूप होता है। सिंपल सवाल को आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। आगे बढ़े, रिटेंटिविटी, रिटेंटिविटी जो करंट ऑफ करने के बाद मैग्नेटिक इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन बच गया उसे रिटेंटिविटी कहते हैं। अगर बचे हुए इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन को भी जीरो करना है तो अपोजिट डायरेक्शन में जो कोएर्सिव फोर्स लगाना, जो फोर्स लगाना पड़ेगा मैग्नेटाइजिंग फोर्स, उसे कोएर्सिव फोर्स कहते हैं। ठीक है, चलिए राइट, परफेक्ट। ओबी बाल को रिटेंटिविटी, रिटेंटिविटी और ओएस, ओसी कोएर्सिविटी, कोएर्सिविटी, है ना बालकों, परफेक्ट है। चलिए ठीक है बेटा, मैग्नेट की परमिएबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए कि जिससे कि अंदर ज्यादा फील्ड लाइंस जाएं, वो जल्दी से मैग्नेटाइज हो जाए। किसी भी चीज के अंदर ज्यादा फील्ड लाइंस जाएंगी, परमिएबिलिटी ज्यादा होगी, फील्ड लाइंस के लिए परमिएबल होगा तो वो इजीली मैग्नेटाइज हो सकता है। चलिए आशिमा बेटा, परमानेंट मैग्नेट तो नहीं बता पाऊंगा अभी क्योंकि दो चैप्टर्स कवर अप करने हैं। परमानेंट मैग्नेट्स में काफी टॉपिक्स हैं, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक से रिलेटेड हैं सारे फॉर्मूले, तो काफी टाइम लग जाएगा। देखो एंड में टाइम बचता है तो मैं परमानेंट मैग्नेट के क्विकली फॉर्मूले करा दूंगा, बट अभी थोड़ा सा Moving Charges And Magnetism cover करना पड़ेगा बेटा, ठीक है। अगला चैप्टर करना पड़ेगा, उसके क्वेश्चंस काफी हैं और न्यूमेरिकल्स हैं तो सॉल्व करने में भी टाइम लगेगा बच्चों। अगला सवाल बच्चों Moving Charges And Magnetism का, मैंने सवाल बेहतरीन ढूंढ ढूंढ के रखे हुए हैं यहाँ पर, बेहतरीन सवाल सारे बढ़िया हैं, ठीक है। आशिमा I try कि मैं आपको जल्दी से आखिरी के दस मिनट में, अ, मैग्नेट्स वाला पार्ट करा दूंगा, ठीक है। चलिए ट्राई क्या मतलब मैं आपको फॉर्मूले बता ही दूंगा, I promise. चलिए ट्राई नहीं, I promise. अब आप टिके रहिए जरा बस, ठीक है, बस याद दिला दीजिएगा आखिरी में, मैं करा दूंगा पक्का। वायर के एक आगे वायर, वायर के एक पीछे वायर, बताओ कितने वायर। देखो बच्चों क्या है यहां पर कहानी, आपको पता है कि two parallel current carrying wires carrying current in the same direction what attract each other, ठीक है। तो भैया ये मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, क्वेश्चन ये है An arrangement of three parallel straight wires, straight wires हैं, करंट बाहर को आ रहा है बालकों, मैग्नेटिक फील्ड नहीं है ये, ठीक है। Place perpendicular to the plane of the paper carrying current I along the same direction. Current ऐसे आ रहा है बाहर को, तीन वायर ऐसे गाड़े हुए हैं बोर्ड के अंदर बालकों, ठीक है, आ गया, ठीक है। अब देखिए क्या है, magnitude of force per unit length on the middle wire B is given by. चलिए अब क्या है यहां पर फोर्स पर यूनिट लेंथ बालकों, इस वायर को पीला वाला वायर अपनी तरफ खींचेगा, फोर्स अट्रैक्टिव होगा, और इस वायर को सफेद वाला वायर भी अपनी तरफ खींचेगा। अब डिस्टेंस डिस्टेंस सेम है, करंट का मामला भी सेम है, तो फॉर्मूला जो है सेम सा ही रहेगा। अब force acting per unit length का फॉर्मूला क्या होता है बालकों, mu naught I one I two by two pi R. तो फोर्स एफ डैश बोल देता हूं इसे, है ना, फोर्स पर यूनिट लेंथ को एफ डैश बोल देता हूं, और ये होगा mu naught I one I two by two pi D. ये दोनों ही फोर्सेस सेम होंगे मैग्नीट्यूड में, डायरेक्शन आपको पता लगी रही है कि क्या है। नेट फोर्स रिजल्टेंट, रिजल्टेंट आप जानते हैं रूट में एफ स्क्वायर एफ स्क्वायर बालकों, रूट टू एफ। देखिए इसके साथ एक नई चीज बताता हूं मैं आपको, कुछ बच्चों को पता होगी, कुछ को नहीं भी पता होगी। यहां से टू से रूट टू गायब होने पे mu naught I square by root two pi D आता है बच्चों। हमारे पास क्या कोई ऑप्शन है? ओहो, हमारे पास फोर्थ ऑप्शन है ऐसी। ठीक है बच्चों, क्या बोलते हैं, मुझे बस इस सवाल के बाद एक सवाल का जवाब दीजिए, जल्दी से नोट कर लीजिए, जो नोट करें नोट कर लीजिए जल्दी से, quickly. Force per unit length, ये वायर है, करंट I बाहर को, करंट I बाहर को, करंट I बाहर को, बीच वाले वायर को ये भी खींचेगा, ये भी खींचेगा। फोर्स पर यूनिट लेंथ का formula mu naught I one I two by two pi D होता है। अब सुनिए, आपको ये बात ऑलरेडी पता है, क्या पता है कि एक I one current carrying wire है और एक और वायर है कैरिंग करंट I to. आपको पता है कि अगर दोनों वायर सेम डायरेक्शन में करंट कैरी कर रहे हैं तो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। किस फोर्स से? फोर्स का फॉर्मूला है mu naught I one I two by two pi R. Mu naught I one I two by two pi R. ठीक है, बस एक सवाल का जवाब दे दीजिए बालकों आज। मान लीजिए एक चार्ज क्यू वन है और एक चार्ज क्यू टू है, दोनों के बीच में दूरी आर है, दोनों पॉजिटिवली चार्ज है, will they attract और रिपेल ईच अदर? अट्रैक्ट करेंगे, रिपेल करेंगे। दो parallel beam of protons, proton, दो प्रोटॉन पैरेलल भाग रहे हैं, डाइवर्ज करेगी बीम, कन्वर्ज करेगी, जल्दी बताइए। दो पैरेलल बीम ऑफ प्रोटॉन्स, दो प्रोटॉन पैरेलल जा रहे हैं बालकों, डाइवर्ज करके भाग जाएंगे या फिर पास आ जाएंगे, कन्वर्ज।
मैं आपको एक बात बताता हूं कि यहां पर एक चीज याद रखिएगा कि current carrying wire electrically neutral रहता है वहां हमेशा, तो वहां पर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को कंसिडर नहीं करते हैं। बट अगर दो प्रोटॉन भागेंगे तो उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को भी कंसिडर करना पड़ेगा। तो यहां पर ये दोनों रिपेल करते हैं, अट्रैक्ट नहीं करते हैं। और मैं आपको उसका फॉर्मूला डिराइव नहीं करा रहा हूं, आपको एक कॉन्सेप्ट बता दे रहा हूं। तस्मिया कन्वर्ज नहीं करेंगे, डाइवर्ज करेंगे। आपने तो पढ़ा होगा ये मैग्नेटिक्स में से। F E by F M, F E by F M क्या होता है? C square by V one into V two. Symbols have their usual meaning. बताइए we one इसकी वेलोसिटी, we to इसकी velocity, C speed of light. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स अगर हम कैलकुलेट करें तो उसका ratio C square by V one V two आता है। सी स्क्वायर तो सबसे बड़े हैं, स्पीड ऑफ लाइट से बड़ा क्या ही होगा, तो ये वैल्यू वन से बड़ी रहती है बालकों। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स डोमिनेट करता है और ये दो parallel beam of proton diverge करेगी बालकों। ठीक है, क्वेश्चन ये था मिस्टर नितिन कि दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर जो सेम डायरेक्शन में करंट कैरी करते हैं, वो magnetic force Fleming's left hand rule से जो निकाला था वो उस हिसाब से अट्रैक्ट कर रहे थे। लेकिन अगर दो प्रोटॉन, दो प्रोटॉन पैरेलल जाते हैं तो वो अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे। तो मुद्दा ये है कि एक करंट कैरिंग वायर को इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल मानते हुए वहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस को कंसिडर नहीं किया जाता, बट दो parallel beam of proton repel करते हैं क्योंकि वहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स डोमिनेट करता है उनके बीच के मैग्नेटिक फोर्स से, और उनका रेशियो ये होता है। याद रखिएगा, बहुत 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 ही बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों। I hope आप में से काफी बच्चों को नहीं भी पता होगा। बेटा फोर्स का एक्सप्रेशन तो सेम वही होगा ना। अरे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो कब से बदलने वाला, वो तो वही कह रहा है भैया Coulomb law one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. एक ही फील्ड में दूसरा चार्ज मूव कर रहा है, ठीक है। मैग्नेटिक फोर्स कैसे निकलेगा? दूसरे की वेलोसिटी, चार्ज दूसरे का, मैग्नेटिक फील्ड पहले की वजह से, है ना। ठीक है भैया, ये भी ठीक है। Q two V two, Q two V two, magnetic field पहले की वजह से mu naught upon four pi Q one V one by R square. ये बायो सावर्ट्स लॉ होता है ना, mu naught by four pi I D L sine theta by R square, right बच्चों? क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? चलिए, इंपॉर्टेंट था, मुझे काफी बढ़िया क्वेश्चन लगता है, आगे बढ़ेंगे without wasting any time. Next question in English. Dear students, please solve this question 2018 NEET, NEET 2018, solve this question.
Very, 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 very easy question. The current sensitivity of MCG is 5 divisions per oh, milliampere. Current sensitivity is 5 division divided by milliampere. Current sensitivity is 5, uh, division. When we change milliampere to ampere, it becomes 10 to the power minus 3 ampere. Current sensitivity is actually 5000 division per ampere. Now voltage sensitivity is 20 division per volt. The resistance of the galvanometer is, now the resistance of the galvanometer is current sensitivity divided by voltage sensitivity. 5000 by 20 comes out to be 250 ohm anyways, right? 250 ohms. Right, dear students? Perfect. Got it? I'm going to explain, uh, very quickly in English, right? Right, dear students? Let's move to the next question. अगला सवाल बालको हिंदी में रहेगा। बालको ये सवाल हिंदी में रहेगा, सवाल करिए। स्क्वायर लूप है एबीसीडी बालको, square loop ABCD, current I हो गया वायर में, वायर की लेंथ वेंथ दे नहीं रखी तो लॉन्ग वायर, इनफाइनाइट वायर। एक लूप ले लेते हैं, ए बी सी और डी। ये लेंथ एल बाई टू है बालको और ये लेंथ भी एल है। करंट स्मॉल I flow कर रहा है बालको, परफेक्ट है। अब वो क्या रहा है आपको बताना है। Square loop ABCD is carrying current I, coplanar placed है, net force on the loop will be, loop पे नेट फोर्स क्या होगा? सुनिए, ये वाला वायर तो अट्रैक्ट हो रहा है क्योंकि current carrying wire same direction में करंट कैरी कर रहे हैं, और ये वाला वायर रिपेल हो रहा है एफ सी डी। तो नेट फोर्स निकालने के लिए F A B minus F C D तो करना ही करना है बालकों। तो यहां पर नेट फोर्स क्या आएगा बालकों? F A B minus F C D. अब फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है आपको पता होना चाहिए। Force acting per unit length का फॉर्मूला होता है mu naught I one I two by two pi into distance. हाँ ठीक है ना, पुट करते हैं। अब फोर्स निकालना है ना बालकों, तो लेंथ ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा। बढ़िया, बिल्कुल बढ़िया। अब देखो क्या होने वाला है। एफ ए बी क्या है? Mu naught capital I into small I upon distance है two pi into L by two, है ना, और इस वायर की लेंथ एल है। फोर्स के लिए तो लेंथ उधर मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी ना, minus mu naught capital I small I by two pi, distance रहेगा बालकों three L by two into length L. चलिए सॉल्व करिए बालकों, बताइए मुझे क्या आ रहा है, क्विकली निकालिए। ऑप्शन नंबर चार बच्चे बोल रहे हैं सही है, तो ये टू बाई थ्री आ रहा होगा। सॉल्व कर लीजिएगा, one minus two by three, one minus one by three, two by three आएगा बच्चों, परफेक्ट है, जल्दी नोट करिए। ओके परफेक्ट बालको, परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट। चलिए next question in English, a good question. This is basically y axis, this is z axis, and this is going to be x axis. According to the question, the question says which is x axis, which is y axis, and which is z axis, right? Now the question is like this, the diagram is like this. This is a current carrying wire, semicircular loop, again a current carrying wire. Now you have first wire, you have second wire, and you have third wire here. Okay, let this be point O. Now see what is going to happen. Magnetic field due to first wire is the semi-infinite wire. I'm just writing the magnitude first, considering the radius as r. You have to find the magnetic field intensity at O point. Formula for semi-infinite wire is mu naught I by 4 pi r. Formula for this semicircle is mu naught I by 4r. And formula for the again semi-infinite wire is definitely mu naught I by 4 pi r. Perfect. Now, now the direction of magnetic field intensity is very important. See what is going to happen here. Current is going like this. Hold the wire with your right hand, thumb pointing the direction of current. Then the direction in which fingers are curled gives the directions of field lines around the wire. At O point, magnetic field intensity is directed inwards to the plane. Which plane? XY plane. So it is minus k cap, inwards to the XY plane. Right, dear students? Again, current is coming out like this. Hold the wire with your right hand. At point O, magnetic field lines are going inside. Inside of which plane? XY plane, which is minus k cap again. Now, for the semicircular wire, for the semicircular wire, Curl the fingers of right hand in the direction of current. Thumb gives the direction of magnetic field intensity. It is into the plane of the paper, which is actually, uh, uh, the inside of YZ plane, which is minus I cap. Right, dear students? Got it, everyone? Right? Just tell me what is the answer. Answer should be in terms of I cap and K cap. Yes, every options are in I cap and K, but both of them should be negative. I and K both being negative. Okay, both being negative here. Both being negative here. Both are positive. One positive, other negative, one positive, other negative, both being negative here. Right, dear students? Got it? Third, third direction. So let's see, the current is coming out in this way. Hold the wire with your right hand, thumb pointing the direction of current. Magnetic field lines are directed into the plane, into the XY plane at point O, which is actually negative K cap. Right, dear students? Everyone? Perfect. अगला सवाल हिंदी में बालकों ट्राई करेंगे हम लोग। इन एन एमीटर, एक एमीटर में बालकों 0.2% of main current passes through the galvanometer. ठीक है, ध्यान दीजिए आप। एमीटर कैसे बनता है बालकों? गैल्वानोमीटर के पैरेलल में एक छुटकू रेजिस्टेंस शंट को पैरेलल में लगा के। हाँ ठीक है, मेन करंट जितना भी आ रहा है, I current आ रहा है, मेन करंट का 0.2% ही गैल्वानोमीटर में जा रहा है। हाँ ठीक है, तो क्या होगा? 0.2% ऑफ मेन करंट इधर जा रहा है बालकों, 99.8% ऑफ टोटल करंट ऊपर जा रहा है। ठीक है, अब क्या बोल रहे हैं? If resistance of galvanometer is capital G, the resistance of ammeter will be. Ammeter का रेजिस्टेंस क्या होगा बालकों? हाँ तो ठीक है, दोनों पैरेलल में है, तो 0.2 by 100 into 0.2 I by 100 into resistance of galvanometer equals to 99.8 by 100 I into resistance of shunt. हाँ ठीक है, परफेक्ट है बच्चों। यहां पर 100 से 100 उड़ा दीजिए आप, या नहीं भी उड़ाइए, रुकिए चलिए कैलकुलेशंस करते हैं थोड़ी।
तो ये आ जाएगा आपका one by five hundred capital G equals to nine nine eight by thousand four ninety nine, है ना बालकों, four ninety nine into S आ रहा है। परफेक्ट है। अब क्या करें, देखिए इफेक्टिव रेजिस्टेंस क्या होता है, G into S upon G plus S बालकों। परफेक्ट है, बिल्कुल है। ये हंड्रेड भी था बच्चों, एक मिनट, है ना, रुकिए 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 बालकों, रुकिए रुकिए रुकिए, हमने कुछ मिस्टेक कर दी ना, रुकिए। हंड्रेड से हंड्रेड उड़ गया, पॉइंट टू से नाइनटी नाइन पॉइंट एट काटते हैं तो क्या आता है बच्चों, फोर नाइनटी नाइन, है ना, ये गलती करी थी। डन बच्चों, कैपिटल जी बाय फोर नाइन नाइन आ रहा है हमारा शंट, ठीक है, क्लियर है बच्चों। चलिए, अच्छा, I will not use red now. Okay, now calculate the effective resistance. See what is coming. Effective resistance is, I hope this is clear, this is right, perfect. Capital G into capital G by 499, dear students, divided by capital G plus capital G by 499. 499 will get cancelled, we'll get 500 in the denominator. Capital G by 500 is the correct answer, right? Perfect, dear students. Everyone, clear to everyone? अगला सवाल हिंदी में रहेगा बच्चों। चलिए अगला सवाल हिंदी में। Two identical long conducting wires AOB and COD, ठीक है, एक लॉन्ग कंडक्टिंग वायर्स हैं आइडेंटिकल AOB, ठीक है, और COD are placed at right angles to each other, दोनों को राइट एंगल पे रख देते हैं। करंट I COD, ठीक है, करंट तो दे रखा है ना, एक में I one एक में आई टू, ठीक है, कोई बात नहीं, इसमें आई टू मान लीजिए, एक में I one मान लीजिए। क्या पूछ रहे हैं, point P is lying at a distance D from O along a direction perpendicular to the plane containing the wires. देखिए इधर O point ना बालको, यहाँ O point से हवा में D distance की दूरी पे P point है एक, तो येलो वाले वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, P point पे इधर को, और पिंक वाले वायर की वजह से इधर को, है ना। तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड होगी, अगर हवा में हम P point ले लें एक, ठीक है, अगर हम हवा में एक P point ले लेते हैं यहां पर, तो अगर हम पिंक वाले वायर को देखेंगे तो उसकी वजह से फील्ड ऐसे होगी और येलो वाले वायर की वजह से ऐसे होगी, है ना। तो ये एक मैग्नेटिक फील्ड ऐसे होगी और एक मैग्नेटिक फील्ड ऐसे होगी। ऐसा क्वेश्चन तो हम कर ही चुके हैं। फॉर्मूला होगा mu naught I two by two pi D infinite wire का, है ना, और यहाँ होगा mu naught I one by बालकों two pi D. Net magnetic field निकाल लीजिए आप। I hope आप समझ गए बच्चों मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। यही आएगा, रूट आ जाएगा 90 डिग्री पे तो और कुछ आएगा ही नहीं। ये तो हो ही नहीं सकता, ये हो ही नहीं सकता, ये हो ही नहीं सकता, ठीक है बच्चों, right. Anyone, anyone any, having any problem, जल्दी बताओ। चलो अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों। सर हिंदी इंग्लिश भूल गया हूँ मैं।
मिनिस्टर।
सी बच्चों देखिए जरा अगला सवाल क्या है। करंट कैरिंग लूप है बालकों, ABC, right isosceles triangle ABC is placed in uniform magnetic field along AB. एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है एबी के अलोंग, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। मान लेते हैं करंट की कुछ डायरेक्शन यहां पर, कुछ तो माननी पड़ेगी, ठीक है। If magnetic force on arm BC is F, इस वाली आर्म पे जो फोर्स लग रहा है वो एफ है, इस वाली आर्म पे जो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है वो एफ है, तो एसी आर्म पे कितना फोर्स लगेगा? तो सुनिए, ऐसा है, अगर एक क्लोज्ड लूप है, closed loop uniform magnetic field में है, तो उस पर नेट फोर्स हमेशा जीरो होता है, है ना। तो नेट फोर्स लूप पे जीरो होता है, ठीक है। अब ये कौन-कौन से वायर आ गए? ए बी वायर पे force, BC portion of the wire और ये वाला वायर, अ, एसी वायर जो भी है, इस पे फोर्स जीरो होगा। अब ए बी पे तो वैसे ही फोर्स जीरो है क्योंकि करंट और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में जीरो डिग्री एंगल है, तो ये तो वैसे ही जीरो है। बीसी वायर पे फोर्स एफ है। अब एसी वायर पे अगर आपको फोर्स निकालना है तो वायर एसी पे फोर्स माइनस एफ होने वाला है, है ना बच्चों, क्योंकि लूप पे तो नेट फोर्स जीरो ही होता है, ठीक है। अगर एक close loop uniform magnetic field में रखा है तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में क्लोज लूप पे नेट फोर्स जीरो होता है, ठीक है बच्चों, राइट। चलो let's do the next question in English. A square current carrying loop is suspended in uniform magnetic field acting in the plane of the loop. If the force on one arm of the loop is F, the net force on remaining three arms of the loop is. Very easy question.
Understand one important thing, that whenever a uniform, whenever a loop is placed in a uniform magnetic field, net force acting on the loop is zero. Force acting on one arm is F. So force acting on the remaining, remaining part of the loop has to be equal and opposite to the force acting on one arm, so as to make the net force zero. Force acting on remaining portion is negative F. Right, dear students? This is again the simple answer. So whenever you have a loop here, whenever you have a loop here, then net force acting on the loop is anyways zero when the loop is placed in uniform magnetic field. Let's do a good question based on this. सवाल देखो बच्चों क्या है, सवाल बहुत बढ़िया है। X axis, Y axis, Z axis है ना बालकों। अब क्या होगा यहां पर, अब कहानी ये है कि लूप हो गया करंट कैरिंग, है ना, ठीक है। अब आपसे बोल रहे हैं कि ये जो करंट कैरिंग लूप है ना भैया, A B C D E F, ये विड्थ बी मान लीजिए, बी, ये लेंथ एल, ये लेंथ एल, ये लेंथ एल, ये लेंथ एल। मैग्नेटिक फील्ड किधर है? मैग्नेटिक फील्ड मान लीजिए एक्स एक्सिस के अलोंग है। अब आपसे बोल रहे हैं कि ये जो पोर्शन जो भी है, पूरा लूप कंप्लीट नहीं है, ये लूप यहां पर ना बालकों कंप्लीट नहीं है। ऐसे दे रहा हूं आपको एक क्वेश्चन ट्राई करने के लिए। तो जो A B C D E F portion है ना, इस पे कितना फोर्स एक्ट कर रहा है जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो इस पोर्शन पे कितना फोर्स एक्ट कर रहा है, जल्दी से, ठीक है, जल्दी से बता दो। तो क्या करेंगे हम, बढ़िया क्वेश्चन है, हम यहां पर लूप को कंप्लीट कर देंगे क्योंकि लूप तो कंप्लीट था नहीं, और ये मान लेंगे कि यहां पर पूरा करंट ऐसे आ रहा है, ऐसे जा रहा है। अगर ये एफ ए पोर्शन होता तो इस पे कितना करंट होता या कैसे जा रहा होता। अब आपको पता है जो पूरा लूप बन गया है, कंप्लीट लूप, उस पर फोर्स जीरो है। अब लूप को किन्हीं भी दो हिस्सों में बांट लीजिए, जिस पोर्शन में आपको फोर्स निकालना था वो अलग से लिख लीजिए, plus force on the wire F A, total हो गया जीरो। अब ये आपको निकालना है, ठीक है, ये negative of force acting on wire F A, ठीक है, परफेक्ट है बच्चों। अब देखिए क्या होगा, अब एफ ए वायर पे फोर्स कितना एक्ट कर रहा है, उसका इक्वल एंड ऑपोजिट बाकी बचे हुए पिंक पार्ट पे एक्ट कर रहा होगा, क्योंकि नेट फोर्स तो लूप पे जीरो ही रखना है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, Fleming's left hand rule, question बढ़िया है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, है ना, और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, करंट अंदर को, करंट अंदर को जा रहा है, तो फोर्स आ रहा है डाउनवर्ड्स, मींस वाई एक्सिस के अलोंग, तो फोर्स आ रहा है ये वाला, अ, बी इंटू आई इंटू ये लेंथ स्मॉल बी के बराबर है, डायरेक्शन है माइनस जे कैप, तो अब ये प्लस हो जाएगा B I B J cap, पूरे, पूरे के पूरे पिंक वाले पार्ट पे एक्ट करने वाला फोर्स है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। ठीक है बच्चों, क्या बोलते हैं, बढ़िया क्वेश्चन माना जाता है बच्चों कि लूप अगर कंप्लीट ना हो तो लूप को कंप्लीट कर दो। पूरे लूप पे फोर्स जीरो है, फिर लूप को किन्हीं भी अगर दो हिस्सों में बांट के देखोगे तो उन दोनों हिस्से पे मिला के जो फोर्सेज होंगे उनका वेक्टर सम शून्य ही होगा। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। डन बच्चों, राइट, जल्दी बोलो। Let's do the next question in English. We have the same question, similar question. Please solve this question for me, dear students. Now please solve this question for me. A closed loop PQRS, this is a closed loop, dear students, PQRS, right? Carrying a current is placed in uniform magnetic field. If the magnetic forces on segments PS, SR and RQ are, force on PS portion is F1 this way, QR portion is F3 and force on portion SR is F2, right, clear? Now the force acting on the portion PQ is, you already know. Okay, I'll explain, I'll, I'll repeat the direction in the previous question. Don't worry. Let us complete this question, then I'll repeat the direction. Okay, see, you already know that suppose there is a magnetic field along vertical, along, uh, uh, perpendicular to the plane, right? Now, so Tasmiya, if you're using BIL, then you can use Fleming's left hand rule for the direction, or you can use, use I L cross B, taking L and B as vectors. Now, I am pretty sure about it that net force on the loop has to be zero. I am pretty sure about it. Okay. Now, that means force on the wire PQ or QP must be calculated in such a way that it is B was the length of that portion. Just wait, just wait. Let me complete this question. We'll move on. Uh, we'll, we'll again go back to the previous one. Wait. So force on the loop is zero. That means what? That means this thing. That means that force on the portion QP plus force on the remaining portion, that is PSRQ, is going to be zero. Now what is the net force on PSRQ? Because you have to take, uh, the forces as vectors, because these are vectors, and add them vectorially. This is force QP, and the resultant of these F1, F3 and F2 is what? Under root Fx square, summation Fx square plus summation Fy square. We have got the answer. Force on the wire QP in magnitude is same. In magnitude is same, equal and opposite to the vector sum of the forces acting on the remaining three wires. This is the answer. Right, dear students? I hope this is clear to everyone. Right? Everyone? Clear to everyone? So do you all, do you want me to explain the, uh, last question again? The question which I asked? See, this was the question. X-axis, Y-axis, Z-axis. I'll explain it very, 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 very quickly. This was the loop, dear students. This was the current flowing through it. Current was I, the length is L, length is again L. This is B, this is L, this is L, right? So when the loop is not completed, let us complete the loop now. Okay. Now, now this was A, B, C, D, E, F. Force on the loop is 0. A, B, C, D, E, F plus force on the portion FA has to be 0. Now you are asked to calculate this one, but I can, I can assure you that it is very easy to calculate the force on the portion FA. Now use the Fleming's left hand rule. Small b is the length of this portion, of this portion. Now magnetic field was directed along x-axis. Fleming's left hand rule. Fleming's left hand rule. Magnetic field this way, current is inside, force is along negative j cap, B into I into length of the portion of the wire, and length of the wire is small b here. Okay.
B into I into L. Direction I calculated using what? Using Fleming's left hand rule, right? I hope you all are enjoying the session, dear students. Right? Clear to everyone? Fleming's left hand rule is used to find the direction of force acting on a current carrying wire placed in a magnetic field. Fleming's right hand rule is used to find the direction of induced current when the conductor is moving in a magnetic field, right? Okay. अगला सवाल हिंदी में बालकों, बहुत सारी इंग्लिश बोल ली थी। चलिए भैया करिए जरा। Particle of mass m, charge q and kinetic energy T enters a transverse uniform magnetic field of magnetic field intensity B. After 3 seconds, the kinetic energy of the particle will be 3 second के बाद पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी कितनी होने वाली है बालकों? तो मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला होता है Q V cross B। याद रखिए यहां पर द पेयर ऑफ वेक्टर्स, अरे आंसर सबको पता है, टी ही रहेगा, एक्सप्लेन कर रहा हूं बालकों, ठीक है। देखिए फोर्स वेक्टर, वेलोसिटी वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के हमेशा परपेंडिकुलर होता है और इस पे कॉन्सेप्ट आया है 2021 में भी, ठीक है, 2021 में भी सवाल आया है इस पे। अब देखिए क्या होने वाला है, F is equal to Q V cross B, the pair of vectors जो हमेशा ही परपेंडिकुलर रहेंगे, फोर्स, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के हमेशा परपेंडिकुलर होता है। एक चीज और याद रखिएगा, किन्हीं भी दो परपेंडिकुलर वेक्टर का बालकों डॉट प्रोडक्ट जीरो रहता है। 2021 का सवाल है ये, ठीक है, सेम सवाल आया हुआ है। एफ डॉट बी भी जीरो होता है, ठीक है। अब सुनिए क्या है, अरे बेटा 10 बजे का सेशन, अभी 48 मिनट्स रहते हैं, बिल्कुल मजे से पढ़ते रहिए, ठीक है। चलिए अब क्या है, फोर्स आ गया, वर्क डन, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट होता है और डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी की डायरेक्शन सेम होती है, तो फोर्स जो है यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट के भी परपेंडिकुलर होता है, तो वर्क डन जीरो आ गया। किसका वर्क डन? मैग्नेटिक फोर्स के द्वारा किया हुआ वर्क शून्य होता है बच्चों। Magnetic force does no work on a charge particle, ठीक है। चलिए अब वर्क डन क्या है, जीरो है, तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी भी तो जीरो है। Change in kinetic energy zero का मतलब इनिशियल फाइनल काइनेटिक एनर्जी बराबर होने वाली है बालकों, यानी टी आंसर हम पहले से ही बोल चुके हैं, ठीक है बच्चों, क्या बोलते हैं, ठीक है। चलिए राइट बालकों, डन। 2021 का सवाल है भैया, अभी करेंगे ये वाला भी। चलो देखो, Done. Next question in English, dear students. Under the influence of a uniform magnetic field, a charged particle is moving in a circle of radius r with a constant speed v, right? The time period of motion is, you know that when a charged particle is moving, uh, in a perpendicular magnetic field, then magnetic field provides the necessary centripetal force. Magnetic force provides the necessary centripetal force. Okay. What is the formula for magnetic force? It is BQV, considering the angle as 90 degree. Let us consider that charge particle is moving, uh, in a perpendicular magnetic field, right? When the charge particle is supposedly here, moving with some velocity v, then let us let us apply Fleming's left hand rule here. Magnetic field inwards, charge moving towards in the upward direction, force acting towards the center of the loop, which is magnetic force. And the force that is acting towards the center of the loop, center of the circle, is, is given a task to provide centripetal force. Magnetic force must provide the necessary centripetal force. BQV sin 90 is mv square by r. I'm just dealing with the derivation, although it was not required here. Radius was mv by BQ. Time period is 2 pi r by speed. Now when you substitute the value of radius, you get the time period as 2 pi m by BQ. For non-relativistic speeds, means the speeds which is much lesser than speed of light, the time period is independent of radius and velocity. The time period does not have the expression for radius as well as velocity. It is also the principle of cyclotron. Whether it is a smaller circle or it is a bigger circle or it is a much bigger circle, time period to complete one circle will be same by the charge particle. I hope this is clear to everyone. Right, dear students? Okay. Right. अगला सवाल बाल को हिंदी में करेंगे आप solve. A beam of electrons passes undeflected through mutually perpendicular electric and magnetic fields. अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को बंद कर दिया जाए तो सेम मैग्नेटिक फील्ड मेंटेन रहे तो क्या होगा? तो एक बार देखते हैं जरा, म्यूचुअली परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं पहले। मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड है, और मान लीजिए इलेक्ट्रॉन यहाँ से एंटर करता है बाल को, इलेक्ट्रॉन ऐसे एंटर कर रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का वेलोसिटी वेक्टर बना रखा है मैंने, ये वेलोसिटी वेक्टर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, कोई बात नहीं, ये इलेक्ट्रॉन का वेलोसिटी वेक्टर है। अब मान लीजिए यहाँ मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है into the plane of the paper, into the plane magnetic field भी है। इलेक्ट्रिक फील्ड आपको पिंक कलर की दिखाई दे गई है बच्चों, मैग्नेटिक फील्ड व्हाइट कलर की बन रही है, बन गई। अब क्या हो रहा है, कह रहे इलेक्ट्रॉन सीधा निकल जाता है, तो सीधा कब निकलता है पहले ये भी देख लीजिए कि इलेक्ट्रॉन सीधा कब निकल जाता है। जब electrostatic force magnetic force equal and opposite हो, कैंसिल कर जाए, नेट फोर्स शून्य हो, सीधा निकल जाना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा इधर को एफ ई क्यू ई के बराबर, और मैग्नेटिक फोर्स के लिए आप Fleming's left hand rule use कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स, इलेक्ट्रॉन नीचे जा रहा है तो पॉजिटिव चार्ज ऊपर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स, इलेक्ट्रॉन नीचे जा रहा है, पॉजिटिव चार्ज ऊपर जा रहा है, तो मैग्नेटिक फोर्स आ गया यहां पर टुवर्ड्स लेफ्ट, यहाँ मैग्नेटिक फोर्स बच्चों टुवर्ड्स लेफ्ट आ गया, है ना। अब अगर मैग्नेटिक फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बराबर होंगे तो चार्ज पे नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो हम मैग्नेटिक फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को यहाँ पर इक्वेट कर लेते हैं। हमारा मैग्नेटिक फोर्स हो जाता है यहाँ पर बी क्यू वी और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हो जाता है क्यू ई, है ना बच्चों। तो यहाँ से वेलोसिटी आ जाती है E by B, velocity E by B. Although इस क्वेश्चन में रिक्वायर्ड नहीं था ये सब, जस्ट मैंने आपको समझा दिया वेलोसिटी सेलेक्टर का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, आगे भी ऐसा क्वेश्चन है इसलिए बताया बस, है ना। तो अगर चार्ज पार्टिकल कोई भी एक मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड वाली रीजन में अनडेविएटेड जाता है तो उसकी वेलोसिटी ई बाई बी होती है। ऐसा क्वेश्चन एक बार और आया है और आज के सेशन में डिस्कस भी होगा। अब क्वेश्चन ये है कि चार्ज पार्टिकल पहले अनडेविएटेड जा रहा था, बढ़िया है, इलेक्ट्रिक फील्ड स्विच ऑफ कर दी। अब इलेक्ट्रिक फील्ड स्विच ऑफ कर दी तो सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है और परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड में चार्ज पार्टिकल सर्कल में घूमता है, गोल गोल घूमता है, सर्कुलर ऑर्बिट में जाएगा, है ना। अगर आपने क्वेश्चन में इलेक्ट्रिक फील्ड स्विच ऑफ कर दी, सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर प्रेजेंट है, तो परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पाथ में ही जाता है बालकों, राइट? क्लियर है बालकों? परफेक्ट, परफेक्ट है बालकों, राइट। चलिए next question in English. This is a very basic question. A cylindrical conductor of radius capital R is carrying a constant current I. We'll just write the formula here. We'll, um, we are not going to derive it. This is a cylindrical conductor which is carrying constant current capital I. Okay.
Now they are asking us to plot the graph of magnetic field intensity versus distance from the axis. We'll do that. The graph is like this. Magnetic field inside is directly proportional to small r, outside is it is inversely proportional to small r. The formula for magnetic field is, we, we use it, we derive it using Ampere's circuital law. Aisha, in the previous question, if we switch off the magnetic field, then charge particle will definitely tilt towards, uh, the positive plate, right? The path, uh, will be parabolic. It will be parabolic. Why? Because, because, uh, in the previous question, see, supposedly electron had some initial, see, it depends what was the initial velocity of electron. If the electron was at rest, it will move in a straight line towards positive plate. If the electron was moving already like this, it will also have a component of velocity due to electric field, due to electrostatic force. So it will start moving, uh, in a projectile path, right? In a parabolic path, right? When it is not mentioned that whether it is solid or whether it is hollow or, uh, solid, then, then you take it solid. Cylindrical conductor doesn't mean hollow, because whenever it is a hollow conductor, they have to mention it, right? When it is not mentioned, consider it to be a solid, okay? Formula for magnetic field, which we actually calculate using Ampere's circuital law, is mu naught IR by 2 pi r square for inside, mu naught I by 2 pi r at the surface, mu naught I by 2 pi into small r outside. Right, dear students? So option 4 being the correct one. I hope this is clear to everyone. Kindly note down. I'll explain induced electric field after this, right? After completing these questions. Right, dear students? Agre, the electron can move in straight line towards the positive plate. It was initially, if it was initially at rest. However, if the electron was moving with this constant velocity, Then the electron will be attracted towards the positive plate and the velocity towards the positive plate, that is along x direction, will go on increasing. So the path of the electron will be a projectile, will be a parabolic path, just like we did in projectile motion, because in projectile motion the horizontal component of velocity is constant but vertical component of velocity keeps on changing. So in this case also the, uh, the vertical component of velocity in the previous question was constant, the horizontal component of velocity keeps on changing. So path must be a projectile, must be a parabola. The equation must be a parabola. Okay? अगला सवाल देखिए बच्चों, और करके दिखाइए सवाल बच्चों जल्दी से। बच्चों अगला सवाल ये करके दिखाइए, जल्दी से करेंगे। एक गैल्वेनोमीटर है बालकों जिसका रेजिस्टेंस जी है, shunted by resistance S ohm. Main current को अनचेंज रखने के लिए किस रेजिस्टेंस को सीरीज में लगाना पड़ेगा? ठीक है, तो देखिए क्या होने वाला है अभी यहां पर। गैल्वेनोमीटर कैपिटल जी है, ठीक है, करा क्या आपने, आपने गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक शंट लगा दिया है ना बालकों, और अब क्योंकि आपने गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक शंट लगा दिया ना बालकों, तो यहां पर नेट रेजिस्टेंस जो है वो काफी कम हो गया। अब अगर नेट रेजिस्टेंस कम हो गया है तो करंट चेंज हो जाएगा यहां पर। तो अब हम क्या चाहते हैं कि आ, करंट टोटल सेम रहे, तो हम फिर से सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस लगा देते हैं। तो अगर हमने सीरीज में हाई रेजिस्टेंस लगा देते हैं तो करंट सेम रहता है। क्वेश्चन ये है, अभी करा दूंगा बेटा, बेटा ऑप्शन दिख जाएंगे फिर। सुनिए, तो एक गैल्वेनोमीटर था अकेला, उसमें कुछ करंट फ्लो कर रहा था। गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में शंट रेजिस्टेंस लगा के आपने उसे एमीटर बना दिया, बिल्कुल बना दिया। अब इससे करंट चेंज हो जाएगा क्योंकि एमीटर का रेजिस्टेंस तो कम होता है, बिल्कुल सही बात है। तो आप उसके सीरीज में एक रेजिस्टेंस कैपिटल आर लगा के फिर से करंट को सेम रख सकते हो। इसका मतलब गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस इन तीनों के सीरीज कॉम्बिनेशन के बराबर होना चाहिए, मतलब तीनों के इफेक्टिव रेजिस्टेंस के बराबर होना चाहिए, सीरीज नहीं, इफेक्टिव रेजिस्टेंस के। रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर किसके बराबर होना चाहिए? इन दोनों का parallel combination G S by G plus S और सीरीज में कैपिटल आर। ठीक है, अब क्या आएगा?
अब यहां देखिए क्या होने वाला है, सॉल्व करके बालकों, G square plus G S minus G S by G plus S, है ना, ठीक ही लग रहा है। जैसे आर की कुछ वैल्यू आ गई है बच्चों, आ, हाँ, तो ये आर की वैल्यू हमारी फोर्थ ऑप्शन आ गई है, राइट बच्चों। ओहो, बहुत लोगों ने आंसर सही निकाल दिया था, वेरी नाइस, राइट बच्चों, आगे बढ़े, डन। चलो next question in English dear students, this is a theoretical question, tell me the answer. What is the answer of this question? Tell me very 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 quickly. A square loop carrying steady current I is placed in a horizontal plane near a long straight conductor carrying a steady current I, I1, okay, at a distance d from the conductor as shown in figure. The loop will experience what? See, capital I current है बच्चों और ये स्मॉल डी हो गया डिस्टेंस, है ना, परफेक्ट है। अब क्या बोल रहे हैं, क्या होने वाला है, आप तो जानते हैं कि क्या होने वाला है। नीट एग्जाम 17 जुलाई को, है ना, होने ये वाला है बच्चों कि दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर्स हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर्स हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, तो ये लूप कंडक्टर की तरफ ऊपर भागेगा, ठीक है। तो net attractive force towards the conductor, first option हो गया बच्चों, ठीक है। चलिए, स्प्रिंग में करंट पास करने से ये कॉन्ट्रैक्ट इसलिए होता है बेटा क्योंकि अगर स्प्रिंग मान लेते हैं हम यहां पर ऐसा, है ना, मान लेते हैं कि यहां पर करंट फ्लो कर रहा है, तो यहां पर बहुत सारे करंट कैरिंग वायर्स होते हैं carrying current in same direction, तो इसलिए ये बहुत सारे करंट कैरिंग वायर्स होते हैं carrying current in the same direction, इसलिए ये अट्रैक्ट करते हैं, है ना, इसलिए ये अट्रैक्ट करते हैं। तो एक, एक करंट अगर स्प्रिंग से करंट पास करेंगे तो वो कॉन्ट्रैक्ट करता है because current carrying wires carrying current in same direction attract each other, ठीक है। चलिए, राइट अनुभव, चलो आगे देखो बच्चों। Next question in English. Dear student, please solve this question. Let's see, we are left with how many questions? 3, 4, 5, 6 questions, right? Very less number of questions are left. So let us do this question now.
For the adjoining figure, the magnetic field at point P will be, let's see, this is a current carrying conductor carrying current of 5 ampere. Okay. Another conductor carrying current of 2.5 ampere, right? The distance between the wires is 5 meters. P point, ये ढाई मीटर हो गया और ये भी ढाई मीटर हो गया, है ना बच्चों? क्या पूछा गया है हमसे? डायग्राम जूम कर दूं, बना दिया बेटा दोबारा, अब क्या जूम करूं सैन, अब तो डायग्राम ही बना दिया बच्चों, बना तो दिया। चलो अब क्या दिक्कत है? For the adjoining figure net magnetic field P point पे, चलो करो पी पॉइंट पे नेट मैग्नेटिक फील्ड बताओ जल्दी से क्या होगी। नेट मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू पी पॉइंट पे जल्दी से करके बताओ क्या होने वाली है। पिंक वाले वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स, येलो वाले वायर की वजह से आउटवर्ड्स। तो पिंक वाला wire magnetic field mu naught I by two pi into distance cross into the plane of the paper, और येलो वाले वायर की वजह से mu naught I by two pi into D outwards. हाँ ठीक है ना, कोई टेंशन नहीं है। बड़ी वाली वैल्यू में से छोटी वाली वैल्यू माइनस कर दीजिए बालकों, और, अ, जो, अ, डायरेक्शन है वो बड़ी वाली की वजह से आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए mu naught by two pi into two point five, पाँच में से ढाई माइनस करिए, डायरेक्शन बड़े वाले की आएगी cross into the plane of the paper. तो आंसर आया था mu naught by two pi, कुछ ज़्यादा ही आसान question, cross into the plane of the paper, ठीक है। Mu naught by two pi cross into the plane of the paper, ठीक है बच्चों, क्लियर है? जल्दी बताइए बच्चों, एवरीवन क्लियर है सबको? ठीक है बालकों, डायरेक्शन ऐसे लेंगे बेटा, आप रूल याद रखिए डायरेक्शन के लिए। पहले तो वही अपना थंब रूल जो होता था, वायर को होल्ड करिए, थंब करंट की डायरेक्शन में पी पॉइंट पे उंगलियां अंदर जा रही हैं तो पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स होगी, है ना। अब येलो वाले वायर की वजह से वायर को होल्ड करिए, थंब करंट की डायरेक्शन में, राइट में मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, लेफ्ट में आउटवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड हो जाएगी, ठीक है। तो पिंक की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, येलो की वजह से आउटवर्ड, डायरेक्शन ऑपोजिट आ रही हैं। एक और तरीका होता है, याद रखिए बच्चों, रिन।
किसी भी वायर में Rin rule, Rin rule, Rin Supreme पढ़ा होगा आपने, रिन सुप्रीम पढ़ा नहीं आपने, सुना होगा, कपड़े धोने का साबुन आता है, ठीक है। तो उसमें क्या करना होता है रिन रूल में कि वायर में जिस भी डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है उस वायर पे भागने लगिए आप, करंट की डायरेक्शन में दौड़ने लगिए आप। तो करंट के डायरेक्शन में दौड़ने लगते हैं। अगर पॉइंट राइट में आता है तो राइट में मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड होती है, बात ही खत्म हो गई। वायर पे भागने लगिए, चलने लगिए पैदल करंट की डायरेक्शन में। अगर आप वायर पे करंट की डायरेक्शन में चलते हैं और अगर पॉइंट राइट में आता है तो मैग्नेटिक फील्ड राइट में इनवर्ड्स होती है, तो काम खत्म हो गया। येलो वाले वायर पे, येलो वाले वायर पे अगर आप चलते हैं तो पी पॉइंट लेफ्ट में आ रहा है तो लेफ्ट में आउटवर्ड्स। वायर के, वायर में, वायर में करंट के अलोंग चलने लगी है, वायर में करंट के अलोंग चलने लगी है, वो सारे पॉइंट्स जो राइट में आएँगे वहाँ मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, और वो, और वो सारे पॉइंट्स जो लेफ्ट में आएँगे वहाँ मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड। ठीक है बच्चों, परफेक्ट है, ठीक है। पैदल चलिए, राइट में आ रहा है पॉइंट, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड। अरे लीजिए ना, ये लीजिए, ये लीजिए, ये रहा वायर, ये रहा वायर, ये रहा वायर, देखिए बाल को, ये रहा करंट है ना। सुनिए अब, वायर पे पैदल भागने लगी है, खट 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 खट, पैदल चलिए वायर पे, भागिए वायर पे। जो पॉइंट राइट में है वहाँ मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, जो लेफ्ट में है वो आउटवर्ड, हो गया खत्म। वायर पे पैदल चलने लगी है, वायर पे चलिए पैदल, पैदल है ना, जो वायर के पॉइंट राइट में आ रहा है वहाँ मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, लेफ्ट में आ रहा है वहाँ आउटवर्ड, ठीक है ना। चलिए राइट, अब क्या है, वायर पे पैदल चलिए, पैदल चलने लगिए, राइट में मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, लेफ्ट में आउटवर्ड। क्या ये कहाँ लगता है रूल, स्ट्रेट वायर के लिए? कैसी बात कर रहे हो आप, सर्कल के लिए भी लगेगा। ये लीजिए, ये लीजिए, सर्कल पे भागिए, ऐसे भागने लगिए करंट की डायरेक्शन में। सेंटर कहाँ आ रहा है, सेंटर राइट में आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड। भागने लगिए करंट की डायरेक्शन में, खट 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 खट। सेंटर कहाँ पे आ रहा है, लेफ्ट में आ रहा है, आउटवर्ड। चलिए हो गया, हो गया, खत्म कहानी, सारे रूल समझ आ गए, ठीक है बालकों बोलिए, ठीक है बेटा। क्वेश्चंस खत्म करके लेंस लॉ एक्सप्लेन कर दूँगा क्विकली। चलो, वायर पे भागने लगी है करंट की डायरेक्शन में, राइट में मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, लेफ्ट में आउटवर्ड, और हम भागते, अब, अब हम चलते हैं आगे, भागते हैं आगे की ओर। चलिए भैया, नक, नकली question, to convert a galvanometer into voltmeter. Galvanometer को, ठीक है, गैल्वानोमीटर को वोल्टमीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं बालकों? गैल्वानोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करते हैं by connecting a high resistance in series with galvanometer. एक हाई रेजिस्टेंस को सीरीज में लगा करके गैल्वानोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट कर देते हैं हम, ठीक है। चलिए लिखिए जल्दी से, परफेक्ट, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। Next question in English, We have already done this question. This question was asked in 2001. This Thomson's mass spectrograph is actually, uh, not required, right? Nor we don't have to bother about it. The thing is that the velocity of undeflected beam of electron is so, so this is basically the concept of velocity, velocity filter only, velocity selector. Whenever a charged particle goes undeviated in a region having both electric field and magnetic field, crossed electric field and magnetic field means electric field and magnetic field being perpendicular to each other, then its velocity is given by E by B. If its velocity is equal to E by B, it goes undeviated. That I already told you in a few questions back, right? I hope this is clear to everyone. अगला सवाल हिंदी में करेंगे बालकों। सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया बालकों, 2021 में अभी हमने किया था, हमारे इस असाइनमेंट में भी रिपीट हो गया है। 2021 का सवाल। एक थिक करंट कैरिंग केबल है जिसकी रेडियस कैपिटल आर है, मतलब सॉलिड सिलेंडर है। सॉलिड सिलेंडर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड का ग्राफ आप ऑलरेडी देख ही चुके हैं। मैग्नेटिक फील्ड का ग्राफ सॉलिड सिलेंडर की वजह से ये होता है बच्चों, है ना। चलिए, मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर होनी जरूरी है बेटा उसमें, ठीक है। चलिए आगे, next question in English dear students. Solve this question, NEET 2021. This question is from NEET 2021. Okay, NEET 2021. Let's solve this question. Okay, a uniform conducting wire of length 12A, right? So we have a wire, dear students, we have a wire of length 12A. Length of the wire is going to be 12A, no problem at all. And resistance is capital R. We don't require the resistance although. Is wound up as a current carrying coil in the shape of an equilateral triangle. So it is made into an equilateral triangle, edge A, okay, and then a square of side A, right, again. Now understand one important thing, that if you bend a wire of length 12A into an equilateral triangle, you can form such four triangles. You can form four such equilateral triangles because the length of the wire was 12A. You are using 3A length of the wire for forming a triangle, so you can form four equilateral triangles. That means number of turns here will be 4. Area would be root 3 by 4 into side square. Current, let us assume to be I. Magnetic moment, we are, we are actually comparing the magnetic dipole moments or magnetic moments of current carrying loops, and formula for magnetic moment of a current carrying loop is current into area. Number of turns into current into area anyways. Now number of turns 4, current is I, area is root 3 by 4 into A square. Okay. Now the square loop, the square loop, uh, will have 3 turns here, because when you bend the wire of length 12A into a square of perimeter 4A, then you can form, uh, 3 squares of such type. Number of turns will be 3. Number of turns into current into area. 3 number of turns, area A square into current I. Now they're asking the, uh, magnetic moments. Root 3 I A square. Oh, we have root 3 in only one option. Option 3 being the correct one. Option 3 being the correct one. Right, dear students? Okay. Clear to everyone? Clear to everyone, dear students? Right. अगला सवाल हिंदी में करेंगे बालकों। मैंने आपको बोला था कि force vector is perpendicular to both velocity vector and magnetic field. So 2021 का सवाल करिए, ये वाला अच्छा सवाल है। 2021 का सवाल क्या है देखिए बच्चों, जरा ध्यान से देखिए क्या कहानी है यहां पर। अब ये बोल रहे हैं कि फोर्स वेक्टर है आपका Q V cross B, है ना बालकों, ठीक है। चार्ज दे रखा है, वेलोसिटी दे रखी है, फोर्स दे रखा है, मैग्नेटिक फील्ड पूछी है, कौन सी मैग्नेटिक फील्ड होगी बेटा। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है root three by four into side का स्क्वायर। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया ये होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है root three by four into side square. ठीक है बच्चों, राइट। देखिए अब देखिए क्या है फोर्स वेक्टर, और आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। फॉर्मूला होता है F is equal to Q V cross B. Force होता है Q V cross B. Force is perpendicular to velocity, force is perpendicular to magnetic field, and you know that the dot product of any two perpendicular vectors is anyway zero. Right, dear students? Dot product of two perpendicular vectors is zero. So this question should be solved in this way, right? So, uh, just check whether the dot product of force and magnetic field vector is zero in which case. Just check that dot product of force and magnetic field vector is zero in which case. Okay, please check and let me know.
Okay, dear students, let us now calculate the, uh, dot product of force and magnetic field vector in each case. For the first case, we have 32 minus 160 minus 72. This is not going to be 0. Okay. Second case, 4 into 6, 24 minus 120 plus, no, this is minus, uh, 8 12 is a 9 6. It is a not coming out to be 0. This is minus 32, right, dear students? This is, uh, plus 160 minus 72, not coming out to be 0. Last one we have, this must be the answer. Uh, 6 4 is 24 plus 120 minus 96. This comes out to be 0, dear students. So only option 4, in the option 4, the dot product of force and magnetic field is 0, right? Clear to everyone, dear students? I hope this is clear to everyone, right? Okay. I, I think that we have finished with the PPT. Now you can tell me, uh, in some of the topics in which you are facing problem. I'll explain some of the topics very quickly, dear students. So we were, we were quick enough to solve this PPT in less than 2 hours today. बताओ बालकों अब क्या पढ़ना है, कुछ छोटा सा टॉपिक पढ़ लेते हैं आज, है ना, जिसमें आप सबको बहुत कष्ट हो रहा है वो टॉपिक पढ़ा देता हूँ। चलो कोई जगह ढूंढ रहा हूँ, खाली सी स्लाइड मिल जाए। ठीक है, काफी जगह है यहाँ पर, हो गया। चलिए बालकों बताइए जरा क्या पढ़ा दिया जाए टॉपिक आपको, ठीक है। चलो लेंज लॉ को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं। चलिए चलिए क्विकली देख लेते हैं। ओके, इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड देखिए, पिछली क्लास से बोल रहा है एक बच्चा, इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड। चलिए इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड, एक तो सबसे बड़ा कलेश यहां पर क्या है, जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, अरे नहीं तस्मिया, रेडियस की वैल्यू पुट करोगे तो आ जाएगा। चलिए देखिए बच्चों, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड में क्वेश्चन आया है NEET में, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, ये याद रखिए कि जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके बाद बता दूंगा आशिमा परमानेंट मैग्नेट, पक्का परमानेंट मैग्नेट के जल्दी से फॉर्मूले बता दूंगा बहुत सारे, डोंट वरी। सुनिए, एक तो ये याद रखिए कि induced electric field non conservative होती है, एक, work done in a close path is not zero, work done in a close path zero नहीं होता बच्चों, इज नॉट जीरो, ये भी ठीक है। और क्या बताया जाए, it can form close loops, it can form close loops, induce electric field close loops बना सकती है। ये तीन बातें याद रखिए, फिर इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड में थोड़ी और चीजें देखते हैं, ठीक है। चलिए परफेक्ट है बच्चों, जल्दी से कॉपी कर लीजिए जो कॉपी कर रहे हैं। तीन बातें याद रखिए, नॉन कंजर्वेटिव होती है, क्लोज पाथ में वर्क डन जीरो नहीं होता, और, अ, it can form close loops. और ये निकालते कैसे हैं, फॉर्मूला यूज करते हैं, line integral E dot D L is equal to minus d phi by d t, where phi is the magnetic flux, ठीक है। चलिए प्रोड्यूस कैसे होती है, induce electric field produced when, produce when magnetic flux is changing with time, magnetic flux is changing with time, changing with time, changing बस है, विद टाइम क्या चेंजिंग, अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा होगा वैसे टाइम के साथ ही तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होती है। पांच बातें याद रखिए। एक रिंग वाला क्वेश्चन केस होता है, उसमें इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड का वो बनाते हैं कि एक्सप्रेशन क्या आएगा अगर कुछ रीजन में मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ चेंज हो रही है, तो वो एक बार क्विकली डिस्कस कर लेते हैं। जल्दी से नोट करिए बच्चों, इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, परफेक्ट है बच्चों। चलो देखो, ओके चलो इरेज कर रहा हूं, सब गायब। अब इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड का कॉन्सेप्ट देखिए क्या है। सपोजिटली आपके पास एक मेटालिक रिंग है, मेटालिक रिंग, ठीक है, ये एक रीजन है, है ना, ये रीजन की रेडियस है कैपिटल आर, और इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है समय के साथ। Magnetic field is changing with time at a constant rate alpha. अब आपसे पूछेंगे जो ये मेटालिक रिंग है इसमें इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी। ये मेटालिक रिंग है, मेटालिक रिंग, इसमें आपको बताना है इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, ठीक है। चलिए तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी जल्दी से देखिए। अगर मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ इंक्रीज हो रही है, इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड, अगर इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ बढ़ रही है तो लेंज लॉ ये कहती है कि अब इंड्यूस करंट उसे घटाएगा, तो induce current outward magnetic field produce करेगा, और वो तभी पॉसिबल है जब करंट एंटी क्लॉकवाइज आ जाए। जैसे करंट आता है वैसे ही इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन आती है, तो ये इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया। अब क्या होगा, line integral E dot dl, ये रिंग के अलोंग ये हम डीएल ले लेते हैं, डीएल स्मॉल लेंथ, Is minus d phi by d t. Magnetic flux क्या है? B into area, B into area, है ना। चलिए ठीक है। कैपिटल आर रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है, रिंग की रेडियस स्मॉल आर है, इस रिंग के अंदर इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। ई और डीएल में जीरो डिग्री एंगल ले लेते हैं, जैसे एम्पियर सर्किट और लॉ में लेते थे। E DL zero degree, pi r square constant है, डीबी बाई डी टी को अल्फा लिखने के मूड में हूं मैं। ई बाहर, डीएल, डीएल का इंटीग्रेशन करेंगे, पूरी रिंग का पेरीमीटर आ जाएगा। डीएल का इंटीग्रेशन पूरी रिंग का पेरीमीटर आ जाएगा और रिंग की रेडियस हम स्मॉल आर लेके चल रहे हैं। स्मॉल आर वो जगह है जहां इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। ये हो जाएगा minus pi r square dB by D T, question में अल्फा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आएगी स्मॉल आर के। मतलब जिस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है, जिस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड चेंज, NEET में आया भैया सवाल, हाल ही में तीन चार साल पहले NEET में ऐसा सवाल आया हुआ है बच्चों, ठीक है, याद रखिएगा ये बात। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ चेंज हो रही है तो जिस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है उस रीजन के बाहर electric field, induced electric field R के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। जल्दी लिखिए, जल्दी क्विकली लिखिए बच्चों, ठीक है। एक और केस देख लेते हैं यहां पर, साथ हैं बालको सब, आगे बढ़े। चलो अब देखो क्या है, अब केस ये है कि मैग्नेटिक फील्ड तो उसी रीजन में है अभी भी, मैग्नेटिक फील्ड उसी रीजन में है अभी भी, है ना। मैग्नेटिक फील्ड उसी रीजन में, मेटालिक रिंग जो है वो अलग है, वो यहां है। मतलब मेटालिक रिंग की जो रेडियस है वो कैपिटल आर से कम है, इस बार हो सकती है, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है। मेटालिक रिंग यहां है, रिंग में इलेक्ट्रिक फील्ड आपको बतानी है इंड्यूस्ड। रिंग की रेडियस स्मॉल आर लेते हैं हमेशा, जितने रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है वो कैपिटल आर। मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ बदल रही है तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड या इंड्यूस करंट डेवलप होगा कुछ ऐसे। अब line integral E dot DL ले लेते हैं, minus d phi by D T, 2016 में आया था, देख लीजिए, ठीक है। बच्चे कह रहे हैं line integral E dot DL is minus d by D T into, अरे फ्लक्स सिर्फ मेटालिक रिंग वाले पार्ट से लेना है, बाहर वाला नहीं लेना, अंदर वाले लेना है एरिया आप, B into pi r square. E D L cos zero degree वही रहता है हमेशा, और माइनस पाई आर स्क्वायर बाहर, D B by D T की जगह अल्फा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आर के प्रोपोर्शनल आगे डायरेक्टली, है ना बच्चों, ये चीज याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, क्या बोलते हैं बालको, डन। इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड समझ आ गई? कौन पूछ रहा था बच्चा? लास्ट क्लास से पूछ रहा था जो बच्चा induce electric field, I hope आपको समझ आया होगा, जल्दी बताइए, ठीक है।
परफेक्ट है बच्चों, चलो इजी है अभिजीत, हो तो इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट मैग्नेट तो इजी है काफी। एक परमानेंट मैग्नेट्स के बच्चा कह रहा था फॉर्मूले बता दो, तो फॉर्मूले आप वही कह रहे हैं ना, magnetic dipole moment, potential energy और टॉर्क वाले, या क्या बोल रहे हैं बताइए? परमानेंट मैग्नेट्स में क्या बताऊं फॉर्मूले? ऑल फॉर्मूले इन वन शॉट हैं, क्या बोलते हैं जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मैग्नेटोस्टैटिक्स के फॉर्मूले वो बताने हैं बच्चों, जल्दी बताओ। चलो आशिमा देखो, चलो क्या है ना आशिमा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और मैग्नेटोस्टैटिक्स के फॉर्मूले क्विकली रिवाइज कराता हूं मैं आपको, क्योंकि आपने पूरी मेहनत करके पूरा सेशन अटेंड किया ये सिर्फ इन फॉर्मूलों के लिए ना। चलो देखो, बहुत सारी चीजें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और मैग्नेटोस्टैटिक्स की रिलेट होती है आपस में। देखिए क्या, जहां भी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में चार्ज आता था यहां पर वो पोल स्ट्रेंथ बन जाएगा, जहां पर भी नेगेटिव चार्ज आता था यहां पर अब वो साउथ पोल कहलाएगा, जहां पर भी पॉजिटिव चार्ज आता था वहां पर अब ये नॉर्थ पोल कहलाएगा, जहां पर भी इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की बात होती थी नेगेटिव से positive, electric dipole moment vector quantity, charge का magnitude into two L, direction रहेगी नेगेटिव से पॉजिटिव। यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर वैसे ही एक बार मैग्नेट का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कैलकुलेट होता है बालकों, ठीक है, और magnetic dipole moment small M Q की जगह small M into two L, negative से पॉजिटिव, साउथ से नॉर्थ डायरेक्शन, ठीक है। लिखिए जल्दी से, जो लिख रहा है बच्चों जल्दी लिखिए, आगे बढ़ते हैं एक बार। बहुत सारे पॉइंट्स हैं हमारे पास, सारे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के फॉर्मूलों से परमानेंट मैग्नेट्स, बार मैग्नेट्स के फॉर्मूले बन जाते हैं। देखिए बच्चों जल्दी से, ओके राइट। चलिए I hope clear हो गया। ये तीनों इरेज कर देता हूं, काफी इजी है। देखिए बहुत सारे फॉर्मूले थे हमारे पास, सारे फॉर्मूले आ जाएंगे दो मिनट के अंदर, मैं आपको सारे फॉर्मूले करा दूंगा। आपको पता है कि एक इलेक्ट्रिक डायपोल था, शॉर्ट डायपोल, उसकी वजह से एक्सियल लाइन पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या थी, K two P by R cube. बहुत बढ़िया। मैग्नेट्स के अंदर बार मैग्नेट को डायपोल मोमेंट को कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, एक्सिस पे मैग्नेटिक फील्ड। देखिए जो के है ना इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का one by four pi epsilon naught है ना बेटा, इसकी जगह मैग्नेटिक लेंथ लेना है, जो ज्योमेट्रिक लेंथ नहीं लेना, मैग्नेटिक लेंथ लेना होता है, सिर्फ six by seven of geometric length, ठीक है।
नाथ अर्जुन पक्का अगली क्लास में करा देता हूँ सेम क्वेश्चन लॉजिक गेट्स वाला रिपीट, ठीक है। वो पीपीटी अब मुझे ढूंढनी पड़ेगी यहाँ पर, लॉजिक गेट्स वाले जो दो क्वेश्चन कराए थे वो करा दूँगा आपको, ठीक है। आप लॉजिक गेट्स की बात कह रहे थे शायद। चलिए, के की जगह mu naught by four pi two M by R cube, है ना। चलो अब क्या करना है बच्चों, देखो बस दो तीन फॉर्मूले और हैं बच्चों, क्विकली रिवाइज हो जाएँगे सारे फॉर्मूले, है ना। चलो एक वो कर लेते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड डायपोल की जनरल पॉइंट पे ना। तो जनरल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड याद करो डायपोल की वजह से होती थी K P by R cube under root of three cos square theta plus one. वैसे ही एक बार मैग्नेट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी, है ना। चलिए नाथ अर्जुन, नहीं तो आप ऐसा करिएगा ना कि सेशन, ये लाइव सेशन तो अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप नीचे पोस्ट कर दीजिएगा अपना डाउट इसमें चैट में ना, जो, अ, कमेंट्स होते हैं उसमें, तो नेक्स्ट टाइम आपका वो डाउट ले लूँगा। मुझे पता नहीं आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं मुझे यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा अभी पीपीटी में, तो बिल्कुल चिंता मत करिए, या तो मैं वहीं रिप्लाई कर दूँगा, नहीं तो मैं डाउट ले लूँगा आपका। के की जगह mu naught by four pi, electric dipole moment आज मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट के नाम से जाना जाएगा, under root of three cos square theta plus one, right बच्चों, देख लीजिए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मैग्नेटोस्टैटिक्स कंपेयर हो रहा है, जनरल पॉइंट पे इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक फील्ड, जनरल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, परफेक्ट बच्चों, राइट बच्चों, राइट। चलो आगे देखो और कंपेयर कर लेते हैं थोड़े से फॉर्मूले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मैग्नेटोस्टैटिक्स के, बस दो मिनट में सारे फॉर्मूले हो जाएँगे हमारे कंपेयर, ठीक है। चलो अब हम वो डाइपोल वाले, dipole placed in uniform electric field वाला कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। चलिए, torque acting on dipole, electric dipole P cross E, theta one से थीटा टू तक डायपोल को घुमाने के लिए वर्क डन क्या होगा, P E cos theta one minus cos theta two, ठीक है, और क्या होगा, potential energy minus P dot E, dipole के ऑसिलेशन का time period two pi under root I by P. Symbols have their usual meaning, I was the moment of inertia, ठीक है। मैग्नेटिक स्केलर पोटेंशियल करने की जरूरत नहीं है बेटा, ठीक है। अभी बता देता हूँ आशिमा परमानेंट रिक्वायरमेंट, अच्छा परमानेंट मैग्नेट की रिक्वायरमेंट्स क्या है अभी बताता हूँ। और अनुभव पूछ रहा है रेजिस्टेंस का डायमेंशन फॉर्मूला, क्या बात हुई, मतलब ऐसी ऐसी बातें कुछ भी पूछोगे आप। ये लीजिए रेजिस्टेंस का dimension formula M one L two T minus three A minus two. और जानना चाहते हैं तो याद रखिए रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस का डायमेंशन फॉर्मूला टाइम होता है, एल बाई are का भी डायमेंशन फॉर्मूला टाइम होता है, और रूट एल सी का भी डायमेंशन फॉर्मूला टाइम होता है बालकों। तो यहाँ से कैपेसिटेंस इंडक्टेंस का भी निकाल लीजिएगा, क्या बात करते हैं आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आप तो Rapid Fire सवाल पूछने लगे हैं मेरे से। चलिए मैग्नेटिक मैग्नेट के लिए एम क्रॉस भी हो जाता है। यहाँ वर्क डन जो हो जाएगा बालकों, अ, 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 M B cos theta one minus cos theta two, ठीक है। अपने टाइम में ना बच्चों मैंने भी एंट्रेंस एग्जाम में तोड़फोड़ मचाई हुई है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मतलब आप कहीं से भी कुछ भी कभी भी पूछ सकते हैं। माइनस एम डॉट बी, और टाइम पीरियड वही हमने जो किया था I by capital M into capital B, ठीक है। लिखिए बच्चों, राइट, हिस्टेरिसिस कर दिया निर्भय मैंने आज एक्सप्लेन बेटा, ठीक है। चलिए बच्चों एक परमानेंट मैग्नेट की रिक्वायरमेंट देख लेते हैं कि परमानेंट मैग्नेट की रिक्वायरमेंट क्या है, और बस फिर सेशन एंड करेंगे। मैंने आपको परमानेंट मैग्नेट्स के फॉर्मूले रिवाइज करा दिए क्विकली सारे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से कंपेयर करके। एक बार परमानेंट मैग्नेट की रिक्वायरमेंट क्या है, तो परमानेंट मैग्नेट क्या है भैया? परमानेंट मैग्नेट की रिक्वायरमेंट ये है कि एक तो मैग्नेटिक फील्ड लूज ना करे, रिटेंटिविटी जबरदस्त हो, मतलब रिटेन ज्यादा करे, हाई रिटेंटिविटी हो और हाई कोएर्सिविटी होनी चाहिए, कोएर्सिविटी भी हाई। तो परमानेंट मैग्नेट के लिए रिटेंटिविटी और कोएर्सिविटी दोनों हाई होनी चाहिए, ठीक है। फॉर बालकों permanent, for permanent magnet, for permanent magnet retentivity and coercivity, and coercivity both should be high. अब आप कहोगे सर ये क्या बात हुई सर, स्टील और सॉफ्ट आयरन में तो सर ये क्या चक्कर हो गया है ना, ठीक है। अब आप कहोगे सर ये तो आप गलत बात कर रहे हो सर, स्टील की रिटेंटिविटी तो हल्की सी कम होती है सॉफ्ट आयरन से, तो फिर क्या बात है? तो होता क्या है, स्टील की कोएर्सिविटी बेहद ज्यादा होती है, रिटेंटिविटी अगर थोड़ी कम भी होती है तो हम चला लेते हैं। ऐसा नहीं है कि परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए दुनिया में सबसे अच्छा मटेरियल ही स्टील है, ऐसा नहीं है। हाँ ये बोला जाता है कि स्टील और सॉफ्ट आयरन में से स्टील बेटर है, कि भले ही थोड़ी कम रिटेंटिविटी है बट कोएर्सिविटी बहुत ज्यादा है, मैग्नेटिक फील्ड को लूज करने के मूड में नहीं है बच्चों, है ना, क्लियर है। तो मैग्नेटिक फील्ड को लूज नहीं करेगा, भले ही थोड़ी कम रिटेन करेगा। वैसे परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए रिटेंटिविटी और कोएर्सिविटी दोनों हाई होनी चाहिए। और इसी के साथ बच्चों आपसे विदा लेता हूं, अगली क्लास में फिर मिलेंगे सुबह आठ बजे। Electrostatics, electrostat, electric charges and field, electrostatic potential and capacitance और करंट इलेक्ट्रिसिटी के साथ कुछ शानदार सर्किट के सवाल लेके आऊंगा आपके साथ सामने। बाय बच्चों।